हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Alpha पर और मैं हूं शिवेंदु जशवी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का सेशन, ठीक है। क्या मैं लाइव हूं, ऑडिबल हूं, बिल्कुल विजिबिलिटी अच्छी है? बता दो जल्दी से कमेंट करके एक बार, जो भी बच्चे जुड़े हुए हैं, जो भी बच्चे जुड़े हुए हैं जल्दी से बताइए एक बार, क्या विजिबिलिटी क्लियर है, एम आई ऑडिबल, आवाज़ आपको बिल्कुल क्लियर आ रही है, कोई इशू तो नहीं है, वीडियो में लैग नहीं है, वॉइस क्लियर है बिल्कुल। तो चलिए हमारे साथ है Kunal Sharma, good evening sir. चलिए गुड इवनिंग भाई सभी बच्चों, गुड इवनिंग सभी बच्चों को फिर से एक बार गुड इवनिंग। आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Alpha पर और आज हम करने जा रहे हैं स्टार्ट नीट के बच्चों के लिए खास तौर पे और CLASS 11 के बच्चों के लिए, ठीक है, क्योंकि सिलेबस हम पढ़ाएंगे वही जो नीट का सिलेबस है, तो मेनली फोकस हमारा होगा नीट का सिलेबस, लेकिन इसके साथ साथ हम लोग जो है CLASS 11 की भी बहुत सारी बातें सीखते चलेंगे। तो दोनों सिलेबस को पैरेलली लेते चलेंगे। जो बच्चे अभी एग्जाम आने वाले आपके फाइनल स्कूल के, या अदर आप चाहते हैं पढ़ना इस बात को, ड्रॉपर बैच ले रखे नीट का, या फिर आप फ्रेशर हैं, हर तरह के बच्चों के लिए जो चाहता है कि पढ़े हम इस चैप्टर को, THERMAL PROPERTIES OF MATTER, तो बिल्कुल डिटेल्ड में बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से करने वाले इसका डिस्कशन हम लोग, ठीक है। तो एक बार सभी बच्चे सेशन को शेयर कर दो, ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर कर दो भाई, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को बुला लाओ कि क्लास शुरू हो गई है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग आज स्टार्ट हमने किया, बीच से नहीं स्टार्ट किया, हमने फिजिक्स का एक ब्रांच चूज किया है, THERMAL PHYSICS बेसिकली। तो THERMAL PHYSICS में तीन चैप्टर आते हैं अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। पहला हमारा chapter number 11 from NCERT and this is THERMAL PROPERTIES OF MATTER, ठीक है। और इसके बाद हमारा होगा थर्मोडायनेमिक्स, और फिर इसके बाद हम लोग करेंगे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। ये चार तीन चैप्टर हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद फिजिक्स के दूसरे ब्रांच की तरफ चलेंगे, CLASS 11 के हम लोग सच है जैसे रोटेशनल मोशन है, ग्रेविटेशन है, इन सब चैप्टर डिस्कशन करेंगे। फिर फ्लूइड मैकेनिक्स की बात करेंगे हम लोग उसके बाद, ठीक है। और इस तरह से हम आपका पूरा सिलेबस रिवाइज करा देंगे बढ़िया तरीके से, लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे हम लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले भाई, ये क्लास जो है आपको हर अल्टरनेट डेज पे मिलेगी। आज है यानी क्लास तो कल नहीं होकर परसों होगी, क्योंकि बीच में क्लास ट्वेल्थ की क्लास चल रही है, क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में पीवाईक्यूज चल रही है प्रैक्टिस उसका। तो जो भी आपके भाई बहन तैयारी करते हैं उन तक शेयर करो, इसे पहुंचा दो, बता दो क्लास ट्वेल्थ का भी प्रिपरेशन चल रहा है, ठीक है। चलिए तो भाई स्टार्ट करते हैं हम लोग हैं, ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन हम लोग। और कलर का जो है ये लेते हैं, व्हाइट लेते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहली बात हमारे सामने भाई क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज हम, आज के क्लास में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हम पढ़ने वाले क्या क्या हैं, ठीक है। तो इनमें से पहली बात जो हम पढ़ने वाले इसमें है वो है टेम्परेचर। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है टेम्परेचर। टेम्परेचर को पढ़ेंगे हम लोग। इसके बाद दूसरा स्टार्ट करेंगे हम लोग टेम्परेचर स्केल है जनरली, ये थोड़ा टाइपिंग एरर हो गया तो हम इसको ऐसे लिख सकते थे, टेम्परेचर स्केल लिखेंगे, ठीक है, और थर्मल एक्सपेंशन, ये दो टॉपिक आज हम करने वाले हैं आज के लेक्चर में, ठीक है। तो इन दोनों को करेंगे। ये एक्सपेंशन यहां आना था, ये यहां चला गया है ना, इसको यहां आना था, तो ये टाइपिंग होने के कारण ऐसे चला गया बोर्ड पे, चलिए कोई बात नहीं। तो दो टॉपिक आज करने वाले हम, टेम्परेचर और थर्मल एक्सपेंशन, इन दोनों पे हम आपको आज पीएचडी करा देंगे बिल्कुल डेफिनेटली। कोई भी सवाल आ जाए आपके सामने, किसी भी बुक से किसी भी तरह के सवाल आ जाए, आप करके जाएंगे, ये श्योर है मेरी तरफ से, ठीक है। चलिए तो बताओ जोश कैसा भाई, सभी का जोश हाई है बिल्कुल। स्टार्ट करें हम लोग, स्टार्ट करें, जो बच्चे जुड़े हुए हैं बताइए जल्दी से। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के सवाल, और पहला टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे भाई। पहला टॉपिक जो स्टार्ट करने वाले हम लोग हैं, क्या स्टार्ट करेंगे? स्केल, ठीक है, स्केल ऑफ टेम्परेचर। तो टेम्परेचर के क्या क्या स्केल हैं, इनको पढ़ने वाले हम लोग हैं, ठीक है। टेम्परेचर स्केल की बात करेंगे तो तीन तरह के स्केल हमारे सामने, पहला सेल्सियस स्केल है, दूसरा है केल्विन स्केल और तीसरा है फ़ारेनहाइट स्केल, ठीक है। तीन स्केल हैं, कौन कौन से स्केल हैं? I repeat कि तीन कौन कौन से स्केल हैं भाई। पहला स्केल है सेल्सियस स्केल है, दूसरा स्केल है केल्विन स्केल है और तीसरा स्केल है फ़ारेनहाइट स्केल है। ये तीन तरह के टेम्परेचर कन्वर्जन के लिए आपको स्केल पढ़ने होते हैं, ठीक है। याद करो जल्दी से फटाफट। स्टीम पॉइंट क्या होगी सेल्सियस स्केल पे? 100 डिग्री सेल्सियस होगी। आइस पॉइंट यानी यहाँ पे कुल्फी जमा दे बिल्कुल एकदम, क्या होगा वो? 0 डिग्री सेल्सियस। तो भाई सेल्सियस स्केल पे मैक्सिमम टेम्परेचर जिसपे स्टीम बन जाती है वो 100 डिग्री सेल्सियस, और कुल्फी जमाने वाले टेम्परेचर आइस पॉइंट जहां बर्फ जम जाए वो कितना है? 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। हम बात करते हैं केल्विन की, तो केल्विन में कितना होगा भाई? तो केल्विन का जो स्टीम पॉइंट है वो हो जाएगा 373 केल्विन, 373 केल्विन, और कुल्फी जमाने वाली टेम्परेचर इन केल्विन स्केल कितना हो जाएगा? 273 केल्विन, 273 केल्विन, ठीक है, क्लियर यहां तक। तीसरा स्केल है फ़ारेनहाइट स्केल। तो फ़ारेनहाइट स्केल में बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट जिसे हम कह रहे हैं steam point, generally steam point को हम लोग बॉइलिंग पॉइंट कहेंगे, ठीक है। तो कितना है? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट, और इसका जो आइस पॉइंट है वो कितना है? 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसे याद करो जल्दी से फटाफट, फिर से एक बार रिकैप कर रहा हूं मैं। सेल्सियस स्केल पे 100 degree Celsius steam point, ice point 0 degree Celsius, Kelvin scale पे 373 केल्विन और आइस पॉइंट 273 केल्विन। फ़ारेनहाइट पे जो हमारे स्टीम पॉइंट होगा वो कितना? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट, और आइस पॉइंट कितना हो जाएगा? 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। चलो एक जरूरी बात और बताओ बच्चों, इनके बीच में डिफरेंस कितने का होगा, कितने यूनिट्स का गैप है? तो सर 100 यूनिट्स का गैप है, ये याद रखना जरूरी है। कितने यूनिट्स का गैप है भाई? 100 यूनिट्स का गैप है। अगर आप केल्विन स्केल पे देखें तो भाई केल्विन स्केल में भी कितने का गैप है? सर 100 यूनिट्स का गैप है। कितने यूनिट्स का गैप है? 100 यूनिट्स का गैप है। लेकिन फ़ारेनहाइट स्केल पर आप देखें तो इन दोनों स्केल के बीच में गैप कितने का है? 180 यूनिट्स का गैप है। कितने का गैप है? 180 यूनिट्स का गैप है, 180 का, ठीक है। ऐसे आपको इसे याद कर लेना है, इस तरह से आपको याद कर लेना है, ठीक है। करें आगे बढ़े, चलो आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे, conversion of temperature scale from one scale to another. आप कैसे कन्वर्ट करेंगे किसी एक स्केल से दूसरे स्केल में, यानी अगर आपको सेल्सियस में दिया हुआ हो वैल्यू, आपको बनाना है केल्विन में, फॉरेनहाइट में, तो कैसे कन्वर्जन करेंगे, इसकी हम बात करेंगे, ठीक है। तो आपने अभी क्या पढ़ा था, तीन तरह के स्केल हैं, सेल्सियस, केल्विन और फॉरेनहाइट। सेल्सियस पे स्टीम पॉइंट, स्टीम होना है not stream, है ना, स्टीम पॉइंट कितना हो जाएगा 100 degree Celsius, ice point 0 degree Celsius, Kelvin में कितना 373, यहां पर 273, फॉरेनहाइट में 212 और यहां पे 32 डिग्री फॉरेनहाइट, ठीक है। इतना आपको याद हो गया। चलिए अब देखो कन्वर्जन करने का तरीका क्या है, कैसे आप इसको याद रखेंगे। आप ना इनमें कोई एक बीच का पॉइंट्स पकड़ लो, ठीक है। तो सेल्सियस में हमने मान लिया सी, केल्विन में हमने माना के, और फॉरेनहाइट में क्या हमने लिखा एफ माना हमने, ठीक है। या फिर इसके लिए एक फॉर्मूला बना लेते हैं, इस तरह से कर सकते हैं, बट फॉर्मूला बनाते हम लोग हैं। तो फॉर्मूला क्या बनाएंगे भाई, तो रेफरेंस स्केल लेंगे, ठीक है, जो भी स्केल यूज कर रहे हैं मैं, तो रेफरेंस स्केल लेंगे हम लोग और माइनस करेंगे इसमें से लोअर फिक्स्ड पॉइंट को, ठीक है, and divided by upper fixed point minus lower fixed point. अच्छा, ये lower fixed point, upper fixed point क्या होता है, ध्यान से सुनो। इसे हमने नाम दिया क्या, अपर फिक्स्ड पॉइंट। क्या नाम दिया हमने, अपर फिक्स्ड पॉइंट, और इसका नाम दिया हमने लोअर फिक्स्ड पॉइंट, ठीक है। आप ऐसे फॉर्मूले बना सकते हैं। तो अगर हम बात करें सेल्सियस की, सेल्सियस की बात करें तो क्या लिख सकते हैं भाई, तो रेफरेंस स्केल कौन सा हमारा है, सेल्सियस है, तो सेल्सियस के लिए आप सी लिखो, ठीक है, minus lower fixed point, lower fixed point कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस सर, तो माइनस जीरो करो। अब हमने क्या बोला, हमने कहा अपर फिक्स्ड पॉइंट को घटा दो लोअर फिक्स्ड पॉइंट में से, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, अपर फिक्स्ड पॉइंट हो जाएगा हमारा 100 और लोअर फिक्स्ड पॉइंट जीरो। ये हमने सेल्सियस का बना दिया, ठीक है, ये वैल्यू कांस्टेंट रहती है। आगे बात करेंगे हम केल्विन की, तो is equal to लिखो, केल्विन की बात करें तो केल्विन में रेफरेंस स्केल कौन सा है हमारा, केल्विन, तो के लिखो। यहां से ध्यान दो कितना है इसका अपर फिक्स्ड पॉइंट और लोअर फिक्स्ड पॉइंट, तो हमें माइनस करना है लोअर फिक्स्ड पॉइंट, तो 273 divided by upper fixed point 373 minus lower fixed point 273 करेंगे, ठीक है। And it is equal to, ये किसके बराबर होगा भाई, फॉरेनहाइट स्केल पे हमने एफ माना है बिल्कुल इसके बीच में, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे रेफरेंस स्केल यहां से, F minus lower fixed point 32 degree Fahrenheit. अब यहां से ध्यान दो, अपर माइनस लोअर करोगे तो अपर कितना है 212 माइनस लोअर कितना है 32 डिग्री फॉरेनहाइट, ठीक है। आप ऐसे लिख लोगे। अब आगे ध्यान दो, अगर आप ऐसे लिख लेते हैं तो हमने क्या क्या लिखा भाई, हमने लिखा C minus zero divided by hundred minus zero is equal to Kelvin minus two seventy three divided by three seventy three minus two seventy three, ठीक है। And this is equal to F minus thirty two divided by one hundred हम डायरेक्ट नहीं लिखते F minus thirty two divided by two hundred twelve minus बत्तीस, ये लिखा था हमने, है ना, ये हमने ऑब्टेन किया। भाई क्या लिख सकते हो, इसको सॉल्व करोगे तो C अपॉन हंड्रेड हो जाएगा ये, and this is equal to K minus two seventy three and divided by, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये आ जाएगा हंड्रेड, यहां सॉल्व करो तो F minus thirty two divided by, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड एट्टी। ये हो गया हमारा मास्टर फॉर्मूला, ठीक है। ये हमारा क्या है, मास्टर फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले को यूज करके हम लोग किसी भी UNIT को कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम चाहते हैं कि केल्विन से सेल्सियस बनाएं और या सेल्सियस से केल्विन बनाएं तो आराम से हम इस मास्टर फॉर्मूले को यूज करके कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी हम क्वेश्चन देखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन भी देखेंगे हम लोग, कैसे कन्वर्जन किया जा सकता है इसे भी हम लोग सीखेंगे। अभी कई सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। अभी नीट में एक ट्रेंड क्या रहा है, लगातार नीट जो सवाल पूछती रही है हमसे, एक जो है अननोन UNIT बनाता है। जैसे हमने तीन पढ़ा है, सेल्सियस, केल्विन, फ़ारेनहाइट, वो कहेगा कोई डब्ल्यू स्केल है, कोई सब स्केल का नाम दे देगा, वो रैंडम सबसे पूछ लेगा इस स्केल में बताओ टेम्परेचर कितना होगा, करके देखेंगे कैसे निकाला जाएगा, ठीक है, इसे भी हम लोग करके देखेंगे। चलिए तो भाई एक मास्टर फॉर्मूला मिल गया आपको, बिल्कुल ठीक है। मैं आपको बता रहा हूं, आपको एकदम बिल्कुल इस तरह के फॉर्मूले फटाफट तुरंत याद कर लेने हैं, या फिर आप नोटबुक लेके बैठिए तुरंत कॉपी करिए उसे, ये फॉर्मूला हमें रटना इंपॉर्टेंट है। बाकी आपको पूरी जो है एनोटेशन के साथ ये पीपीटी मिल जाएगी आपको, पीडीएफ मिल जाएगी आपको हमारे telegram channel पे, वहां से ज्वाइन कर लेना, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, इसके बाद बोलो हाँ या ना, आगे बढ़े भाई, यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है। चलिए हम बात करते हैं इसके बाद अब थोड़ा सा और इस पर चर्चा करेंगे। अच्छा ये तो बात होगी मास्टर फॉर्मूले की, कन्वर्जन कैसे करेंगे, सवाल आता है कन्वर्जन कैसे करेंगे। तो हम क्या करेंगे भाई, सेल्सियस को केल्विन, केल्विन को सेल्सियस, पहले इसकी बात करते हैं, फिर हम आएंगे सेल्सियस को फ़ारेनहाइट और फ़ारेनहाइट से सेल्सियस बनाने के फॉर्मूले देखेंगे, ठीक है। तो बात करेंगे भाई हम लोग सेल्सियस केल्विन की। तो भाई सेल्सियस क्या लिखोगे भाई, सेल्सियस लिखेंगे हम लोग C upon hundred is equal to kelvin minus two seventy three divided by hundred, ठीक है, ध्यान देना। ये हम आगे इन दोनों के बीच में रिलेशन हम फाइंड करते हैं, पहला रिलेशन निकालेंगे इनके बीच में। तो ध्यान देखो सौ जो है सौ को मार देगा, बचा क्या हमारे पास, C is equal to kelvin minus two hundred seventy three, ठीक है, ये हमारे पास रिलेशन आ गया। यानी यहां से आप केल्विन का फॉर्मूला बनाओगे तो क्या लिखोगे भाई, C plus two hundred seventy three. ध्यान देना ये फॉर्मूला बन गया हमारे पास। यानी अगर आपको मान लो दिया हुआ हो कि 50 डिग्री सेल्सियस है, बताओ केल्विन स्केल पर कितना होगा, क्या करोगे, यहां पे 50 लिखो, जोड़ दो, केल्विन स्केल पे पता लग जाएगा, ठीक है। तो जब भी आपको कभी सेल्सियस को केल्विन में बदलना हो तो क्या करोगे, यहां पे सेल्सियस वाली वैल्यू रखोगे और जोड़ के केल्विन निकाल दोगे। अगर कभी आपको केल्विन को सेल्सियस में बदलना हो तो यहां केल्विन रखो और घटा दो इसमें से 273 में से, जो होगा वो सेल्सियस निकल के आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप कैलकुलेट कर लेंगे सेल्सियस और केल्विन को, ठीक है। चलिए बात करते हैं दूसरे फॉर्मूले की, जहां पर हम रिलेशन एस्टेब्लिश करेंगे सेल्सियस और फ़ारेनहाइट के बीच में, इनके बीच में ध्यान दीजिए।
लिखते हैं C upon hundred is equal to F minus thirty two divided by one hundred eighty, ठीक है। तो यहां से भाई जीरो जीरो को मार देगा, जीरो जो है जीरो को मार देगा यहां से, तो बचा क्या हमारे पास, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के अलावा कोई ऑप्शन है? इस टेन को ले जाते हैं ऊपर, तो क्या लिखेंगे, C is equal to ten और नीचे कितना है एटीन, बचा ऊपर क्या है सर F minus thirty two, ऐसे लिख सकते हो। टू के टेबल में देखो काटो इसे, तो टू के टेबल में फाइव बार में ये कट जाएगा और नाइन टाइम्स में ये कट जाएगा, तो C is equal to five divided by nine into F minus thirty two. ये हमारा एक दूसरा फॉर्मूला हो गया जो है मास्टर फॉर्मूला। कॉपी करो जल्दी से जल्दी से, ठीक है। यानी जब भी कभी आपको सेल्सियस को कन्वर्ट करना है फॉरेनहाइट में तो कैसे कन्वर्जन होगा sir, C is equal to five upon nine F minus thirty two, इसे रट लेना है बिल्कुल अभी के अभी, ठीक है। तो क्या क्या रटना है भाई, एक फॉर्मूले ये रटने हैं, दूसरा ये रटना है, तीसरा ये रटना है। नहीं रट सकते हो तो इसे याद रखो, बनाने का तरीका मैं सिखा चुका हूं, ऐसे आपको सॉल्व कर लेना है। बोलो हाँ या ना, यहां तक क्लियर है बिल्कुल? क्या हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ सकते हैं? आप याद रख पाएंगे इन सब बातों को। एक और जरूरी बात रखो, एक और जरूरी बात जिसका नाम है एब्सोल्यूट जीरो, ठीक है। एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर क्या होता है भाई? तो एब्सोल्यूट जीरो, एब्सोल्यूट जीरो याद रखना क्या होता है सर, एब्सोल्यूट जीरो होता है जीरो केल्विन। कितना हो जाएगा? एब्सोल्यूट जीरो हो जाएगा जीरो केल्विन। यानी अगर आपने केल्विन में यहां पे जीरो रख दिया तो सेल्सियस स्केल में कितना आ जाएगा भाई बताओ सर, सेल्सियस स्केल में आ जाएगा minus two hundred seventy three degree Celsius. कितना हो जाएगा? Minus two hundred seventy three degree Celsius. और अगर हम बात करें फॉरेनहाइट में निकालने की, तो फॉरेनहाइट में इसकी वैल्यू होती है minus four hundred sixty degree Fahrenheit. तो एब्सोल्यूट जीरो की अगर बात करें जब भी कभी तो जीरो केल्विन, सेल्सियस में माइनस दो सौ तिहत्तर और फॉरेनहाइट में माइनस चार सौ साठ हो जाएगा, फोर हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है, यहां तक हो जाएगा। चलो आते हैं हम लोग पहले सवाल पे आते हैं। अब आप, आपके सामने स्क्रीन पे एक बहुत ही शानदार सवाल है भाई, बहुत शानदार सवाल है, बताओ जल्दी से सॉल्व करें। चलो तो क्या है question, at what temperature does the temperature in Celsius and Fahrenheit equalise. आपसे क्या पूछा है कि किस टेम्परेचर पर, किस टेम्परेचर पर क्या होगा, सेल्सियस और फॉरेनहाइट दोनों इक्वलाइज हो जाएगा। आपको वो टेम्परेचर बताना है जिस टेम्परेचर पर सेल्सियस और फॉरेनहाइट दोनों क्या होगा, इक्वलाइज हो जाएगा। यानी हम मान लेते हैं, हम यहां मान लेते हैं भाई कि सेल्सियस जो है, सेल्सियस जो है इक्वलाइज हो जा रहा है फॉरेनहाइट के, और हमने माना इसकी वैल्यू x। कितना माना हमने, हमने मान लिया भाई इक्वलाइज होके हो गया x। हमें नहीं पता इस x की क्या वैल्यू है, बट हमने क्या अज्यूम कर लिया कि इसकी वैल्यू x हो सकती है, ठीक है। चलो अब ध्यान दो, हमें यह पता है कि सेल्सियस और फॉरेनहाइट का रिलेशन वाला फॉर्मूला क्या भी सर ने पढ़ाया था आपको, तो सर ने आपको पढ़ाया C is equal to Five divided by nine into F minus thirty two, ठीक है। ये फॉर्मूला हमने पढ़ाया था, जहां जहां सी है, जहां जहां एफ है, वहां एक्स रख दो। तो अगर सी की जगह आप एक्स रख देंगे तो this is x is equal to five divided by nine, F के जगह भी आप एक्स रख दो क्योंकि दोनों बराबर होगा किसके, एक्स के बराबर होगा। तो सर एक्स माइनस थर्टी टू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, nine x is equal to five into x minus thirty two. आओ सॉल्व करते हैं इसे हम लोग हैं, ठीक है। अब यहां से हम लोग ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, तो nine x is equal to five x minus five को मल्टीप्लाई करो थर्टी टू से, तो फाइव मल्टीप्लाई टू टेन, जीरो बचा वन, फाइव मल्टीप्लाई थर्टीन सिक्सटीन, यानी वन हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। फाइव को ले आओ उठा के इधर, तो nine x minus five x is equal to minus one hundred sixty, ठीक है। ध्यान रखना माइनस वन हंड्रेड सिक्सटी हो जाएगा ये, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करो यहां से, ये हो जाएगा फोर एक्स, वन हंड्रेड सिक्सटी माइनस में फोर ने इसको चालीस बार में मार दिया, तो भाई x is equal to कितना आया, माइनस फोर्टी डिग्री। यानी अगर आप देखेंगे तो भाई x की वैल्यू कितनी आई, फोर्टी डिग्री। यानी आप सेल्सियस स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल इन दोनों की वैल्यू इक्वलाइज कब कर सकते हैं, माइनस फोर्टी डिग्री पे आप इन दोनों की वैल्यू को इक्वलाइज कर सकते हैं। And this is the correct answer. Option देखो कौन सा है भाई, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो sir option number B is the correct option, ठीक है, B is the correct option. चलो बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा। कुणाल शर्मा बता चुके हैं ए, भटकती आत्मा बता चुके हैं ए भाई, मैड स्टूडेंट के नाम से कोई है, इन्होंने भी बताया कि सर माइनस फोर्टी हो जाएगा करेक्ट आंसर, बिल्कुल सही है। चलो अगले सवाल पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, देखिए पढ़ते हैं हम लोग हैं। ये कह रहा है कि the temperature of a body on Kelvin scale, यानी टेम्परेचर ऑफ ए बॉडी, किसी एक बॉडी का टेम्परेचर जो है Kelvin scale is found to be x. कितना दिया है, केल्विन स्केल पर हमने फाउंड किया कि इसका टेम्परेचर है एक्स, कितना है, एक्स है। When it is measured by Fahrenheit the, क्या लिखा हुआ है, थर्मोमीटर, सॉरी हाँ यहां दिया हुआ है कि when it is measured by Fahrenheit thermometer it is found to be x degree Fahrenheit. यानी हमने क्या ऑब्टेन किया, केल्विन स्केल पर उस बॉडी का टेम्परेचर है एक्स केल्विन और फ़ारेनहाइट स्केल पर उसका है एक्स डिग्री फ़ारेनहाइट। तो बताइए एक्स की वैल्यू कितनी होगी। क्या पूछा है आपसे, आपसे पूछा है उस एक्स की वैल्यू कितनी होगी। तो कैसे निकालेंगे आप इस एक्स की वैल्यू? सबसे पहली बात आप ये देखिए, आप ये देखिए केल्विन स्केल पे कितना है भाई, सर केल्विन स्केल पे जो है इसकी वैल्यू कितनी दी गई है, एक्स दी गई है। केल्विन स्केल पे कितना दिया गया है, एक्स दिया गया है। It is measured by Fahrenheit thermometer.
And it is found to be x degree. जब आपने फ़ारेनहाइट में भी मेजर किया तो आपने क्या पाया, x डिग्री फ़ारेनहाइट आप पाया आपने। आपसे पूछा है कि x की वैल्यू कितनी होगी, तो कैसे निकालेंगे आप x की वैल्यू? क्या केल्विन और फ़ारेनहाइट का कोई ऐसा फॉर्मूला रिलेशन है आपको पता? नहीं है पता। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे? देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां से केल्विन का सेल्सियस का तो पता है, सेल्सियस का फ़ारेनहाइट का भी हमें पता है, तो हम इन दोनों को अप्लाई करेंगे, ठीक है, वन बाय वन अप्लाई करेंगे। तो यहां हम सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहां से स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन। देखो बिल्कुल मेंटो सॉल्यूशन देखो कैसे करेंगे हम लोग इसको। तो C का क्या लिख सकते हैं हमें वैल्यू, सर C लिख सकते हैं हम लोग हैं k minus two hundred seventy three लिख सकते हैं, एग्जैक्टली लिख सकते हैं। K कितना निकाला हमने है भाई, x निकाला है, तो ये हो जाएगा x minus two hundred seventy three, और ये किसकी वैल्यू हो गई, C की वैल्यू हो गई यहां से, ठीक है भाई। चलो अब बात करते हैं हम लोग हैं C का रिलेशन हमने F के साथ क्या पढ़ा है, five by nine F minus thirty two, ये हमने पढ़ रखा है। C और फ़ारेनहाइट के बीच में, यानी सेल्सियस और फ़ारेनहाइट के बीच में रिलेशन क्या है, F minus thirty two. तो यहां से वैल्यू पुट करो, यहां से हम इसकी वैल्यू पुट करते हैं। सबसे पहले C की वैल्यू कितनी निकाला हमने, तो सर C निकाला हमने है x minus two hundred seventy three, ठीक है। यहां से भाई सॉल्यूशन करने के लिए हम आएंगे f डिवाइडेड बाय नाइन, और आपने फ़ारेनहाइट स्केल पे भी कितना देखा था, x डिग्री, तो रख दो f के जगह x, x minus thirty two. आओ सॉल्व करते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, यानी ये हो जाएगा नाइन एक्स, और नाइन को मल्टीप्लाई करो टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री के साथ। चलो मल्टीप्लाई करते हैं, तो नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा ये सेवन बचा टू, नाइन सेवन सिक्सटी थ्री और टू हो जाएगा सिक्सटी फाइव बचा सिक्स, और नाइन टू एटीन, एटीन और सिक्स कितना हो जाएगा भाई, तो ट्वेंटी फोर, कितना हो गया टू थाउजेंड फोर हंड्रेड fifty seven. यहां तक क्लियर है। अब आप इसको सॉल्व करते हैं, फाइव को मल्टीप्लाई करो x के साथ, फाइव एक्स, फाइव को मल्टीप्लाई करो थर्टी टू के साथ, कितना हो जाएगा, तो फाइव मल्टीप्लाई टू जीरो टेन बचा वन, फाइव थ्री वन सिक्सटीन, कितना हो गया वन हंड्रेड सिक्सटी हो गया। सॉल्व करते हैं, फाइव को इधर ले आओ, इसको उधर ले जाओ, तो यहां से देखो nine x minus five x is equal to कितना हो जाएगा, ये उधर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो इसको हम लिखते हैं टू फोर फाइव सेवन और ये माइनस वन हंड्रेड, तू भाई जा ऊपर, ठीक है, ये हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी। क्लियर यहां तक भाई? सब्ट्रैक्ट करते हैं इसको हम लोग हैं, तो नाइन एक्स में फाइव एक्स को सब्ट्रैक्ट करोगे तो फोर एक्स, इसका सब्ट्रैक्शन करते हैं, ध्यान दो, सेवन में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना बचेगा सर, सेवन बचेगा। अब क्या फाइव में से होगा, नहीं फिफ्टीन में से होगा, तो फिफ्टीन में से सिक्स सब्ट्रैक्ट करो कितना हो जाएगा नाइन, ये हो गया थ्री, ये हो गया टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी sir, two three nine seven divided by four, two three nine seven divided by four. क्या इनमें से कोई भी ऑप्शन मैच कर रहा है, बताओ जल्दी से, क्या इनमें से कोई भी ऑप्शन मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है?
जल्दी बताओ। तो डिवाइड करके देख लेते हैं। चलो 574, 301, 313, 40 तो आने की पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है। डिवीजन करते हैं हम लोग हैं देखते करके। तो भाई 4 डिवाइड करोगे कितना हो जाएगा, 5 टाइम्स में 20 बचा 3, ठीक है, कितना बचा 3, 39। कितने बार लगाओगे, 4 6 9 7, है ना। तो ये काम करते हैं हम लोग, ऑप्शन को एलिमिनेट कर लेते हैं। 5 तो आ ही गया है, तो ऑप्शन को एलिमिनेट करते हैं तो कितना हो जाएगा भाई, ऑप्शन से देख के पता लगा लेंगे हम, क्यों करेंगे कैलकुलेशन। तो अगर ऑप्शन में दिया हुआ है 574 तो 5 तो आ ही गया, ऑब्वियसली 7 टाइम्स लगाओगे 4 7 28, है ना। सॉल्व करेंगे हम लोग यहां से, तो भाई कितना हो जाएगा ये 574, ब्लैक हो गया, लिख नहीं रहा है ना, तो 574.25 इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बताओ जल्दी से करेक्ट आंसर है। सर जी क्वेश्चन नंबर 1 आपने गलत कर दिया है। क्वेश्चन नंबर 1 हमने क्या गलत कर दिया भाई, क्वेश्चन नंबर 1 में हमने क्या गलत कर दिया है बताओ। कौन बच्चा है भटकती आत्मा कह रहे हैं सर जी क्वेश्चन 1 आपने गलत कर दिया है। क्या गलत कर दिए हैं बताओ जल्दी से, क्या गलत हो गया भाई? देखो ध्यान दो एक बार चेक करते हैं हम लोग हैं। हमसे सेल्सियस और फॉरेनहाइट में पूछा था, नहीं नहीं इसको तो हम देख रहे हैं, पहला ही देख रहे हैं ना, सही देख रहे हैं हम तो। आपसे क्या दिया है कि सेल्सियस और फॉरेनहाइट इक्वलाइज हो जाएगा, हमने सेल्सियस फॉरेनहाइट को इक्वलाइज कर दिया एक्स पे, इसका रिलेशन ये हो जाएगा, एक्स हमने यहां रख दिया सेल्सियस की जगह। क्या गलत है बताओ जल्दी से कमेंट करके, ठीक है। चलो माइनस फोर्टी वन का आंसर माइनस फोर्टी, ओके मैंने ऑप्शन गलत टिक कर दिया है, ये बोलो ना सीधा सीधा कि सर आपको ऑप्शन ए टिक करना था, आपने बी टिक कर दिया। सॉल्व तो हमने सही किया है, सॉल्यूशन तो भाई सही है बिल्कुल, है ना। ऑप्शन हमें टिक करना था भाई, देखो ध्यान दो, ऑप्शन हमें टिक करना था ए, ठीक है। सॉल्यूशन तो बेटा हमने निकाला ही इसका माइनस फोर्टी, है ना, सॉल्यूशन तो बिल्कुल हमने निकाला, ऑप्शन में मुझे लगा कि ये शायद माइनस में है, हमने ये ध्यान नहीं दिया। चलो सॉरी, बहुत बहुत धन्यवाद, ऑप्शन हमने गलत टिक किया था, option A is the correct option. चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई, इसका सॉल्यूशन कर लिया हमने, कितना आया आंसर? आंसर हमारा सर आया सी ऑप्शन 574.25, ठीक है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अब हम बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में, है ना। अगले सवाल पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए, थ्री क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 3 पे। चलो तो क्वेश्चन नंबर 3 पढ़ते हैं हम लोग हैं, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सवाल क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि the freezing point on a thermometer, थोड़ा सा इसको खिसकाते हैं हम लोग इधर, है ना, खिसक जा भाई तू थोड़ा सा इधर, हाँ तू भी खिसक जा इधर, हाँ चलो आगे बात करते हैं। तो क्या सवाल है भाई, कह रहा है कि the freezing point on a thermometer, यानी किसी एक थर्मोमीटर पे फ्रीजिंग पॉइंट मार्क किया हुआ है 20 डिग्री, ठीक है। तो हम एक बनाते हैं थर्मोमीटर, एज्यूम बनाते हैं, अज्यूम करते हैं, ठीक है, एक थर्मोमीटर बनाते हैं और मान लेते हैं कि यहां पर इसका जो है आइस पॉइंट होगा। क्या होगा? आइस पॉइंट होगा। और कितना दिया हुआ है? 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है भाई, 20 डिग्री सेल्सियस, नहीं सॉरी सेल्सियस नहीं है, तो अपने मन से सेल्सियस नहीं बनाएंगे हम, हम आइस पॉइंट बनाएंगे। और आइस पॉइंट हमने बनाया कितना, 20 डिग्री दे रखा है, मुझे नहीं पता कौन सा स्केल है, कुछ भी हो सकता है, मुझे नहीं पता, ठीक है। आगे कह रहा है कि and the boiling point is 150, तो बॉइलिंग पॉइंट कितना दिया हुआ है भाई? सर बॉइलिंग पॉइंट दिया हुआ है 150 डिग्री, और ये कौन सा पॉइंट है? बॉइलिंग पॉइंट है, यानी स्टीम पॉइंट भी आप इसे कह सकते हैं। तो इन्होंने एक स्केल बनाया जिसमें 20 डिग्री पे कुल्फी जम जाती है, 150 डिग्री पे जो है पानी उबल जाता है, स्टीम बन जाता है, भाप हो जाता है, धुआँ धुआँ हो जा रहा है, ठीक है। अब क्या कहता है ये? अब ये कह रहा है कि a temperature of 60 degree Celsius on this thermometer will be read as. अब सुनो ध्यान से, ये क्या कहना चाहता है? ये कहना चाह रहा है कि फॉर एग्जांपल एक हमने ऐसा स्केल लिया है जिसमें 20 डिग्री पे आइस और 150 डिग्री पे बॉइलिंग पॉइंट है, बट जनरल थर्मोमीटर जो होता है भाई, जनरल थर्मोमीटर में तो 0 डिग्री पे कुल्फी जमेगी, है ना, आइस जमेगी और 100 डिग्री सेल्सियस पर स्टीम बन जाएगा। लेकिन अगर इसमें 60 डिग्री सेल्सियस है तो बताओ इस 60 डिग्री सेल्सियस के कंपैरिजन में इसमें स्केल में कितना टेम्परेचर होगा। तो हम क्या करेंगे, x मान लेंगे, और हमने बताया था आपको सॉल्व करने का तरीका क्या करेंगे, यहां से हम सॉल्व करेंगे x माइनस लोअर कितना है 20 divided by upper fixed point minus lower fixed point, तो 150 माइनस 20 कितना हो जाएगा भाई, 130 हो जाएगा। And this will be equal to क्या लिया हमने है 60 माइनस 0, तो रेफरेंस हम यहां से 60 माइनस 0 ले लेंगे और 100 माइनस 0 यानी 100 हो जाएगा, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो काट दो, एक जीरो से इसका एक जीरो काट दो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो x माइनस 20 और यहां से मल्टीप्लाई करो 13 को 6 से, तो 6 3 18, तो 18 का 8 बचा 1, 6 1 6 7 यानी 78। 20 को उठा के इधर ले आओगे तो x is equal to 78 plus 20, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई, तो 70 20 हो जाएगा भाई ये 98। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 98 डिग्री आ गया। तो आपने क्या कैलकुलेट किया भाई, इसके x वाले टेम्परेचर पे, यानी इस स्केल पे जो x होगा वो ओरिजिनल थर्मोमीटर में 60 डिग्री होगा, ठीक है। यानी जो 60 डिग्री हो रहा है ओरिजिनल थर्मोमीटर में 60 डिग्री, उसमें हमने x माना, x की वैल्यू कितनी हो गई 98। यानी आप जो थर्मोमीटर यूज करेंगे जिसमें आपका बॉइलिंग पॉइंट 100 और आइस पॉइंट 0 है, उसका 60 डिग्री, और इस चचा ने जो बना दिया क्वेश्चन में इसका कितना हो जाएगा 98 हो जाएगा, है ना, 98 हो जाएगा, और ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट, ठीक है। Option number C is the option correct option हो जाएगा। चलो आगे बात करते हैं, इसके बाद हम लोग अगले सवाल पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। और देखो ऐसे सवाल नीट में बहुत ज्यादा आ रहे हैं और एक्सपेक्टेशंस होते हैं कि अगर आप पढ़ रहे हैं, अच्छी तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे सवाल आपको प्रैक्टिस करने भी चाहिए। हाइपोथेटिकल UNIT बना दिया जाता है, ठीक है। चलिए भाई बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 का, थोड़ा सा इसको खिसकाएं इधर हम लोग। हाँ चलो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की बात करते हैं। क्या है भाई, ऑन ए न्यू स्केल, यानी एक नया स्केल बनाया गया ऑफ टेम्परेचर, किस चीज के लिए, टेम्परेचर के लिए सर, विच इज लीनियर, कैसा है, लीनियर है, ठीक है, एंड कॉल्ड डब्ल्यू स्केल, क्या नाम दिया गया, डब्ल्यू स्केल नाम दिया गया सर। क्या लिखेंगे भाई, डब्ल्यू स्केल है, ठीक है, एक डब्ल्यू स्केल बन गया। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब कह रहा है कि the freezing point and boiling point of water, यानी फ्रीजिंग पॉइंट इस डब्ल्यू स्केल में 39 डिग्री डब्ल्यू है और बॉइलिंग पॉइंट कितना है भाई, 239 डिग्री डब्ल्यू है। तो लिख देते हैं इसमें हम लोग जल्दी से इसे भी, इसे भी लिख देते हैं भाई कि ये आपने एक स्केल बनाया, ये रहा आपका आइस पॉइंट, ठीक है, और इधर हम लिख देते हैं इसका स्टीम पॉइंट लिख देते हैं, ठीक है, कि भाई ये स्टीम पॉइंट है, इसका कितना दिया हुआ है सर, आइस पॉइंट दिया हुआ है 39 डिग्री डब्ल्यू है ना, और दिया हुआ कितना स्टीम पॉइंट कितना दिया हुआ है 239 डिग्री डब्ल्यू, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं अब। अब ये क्या कहता है क्वेश्चन में, अब ये कह रहा है कि what will be the temperature on the new scale, यानी इस नए वाले स्केल में कितना टेम्परेचर हो जाएगा corresponding to a temperature of 39 degree Celsius on the Celsius scale. सुनो ध्यान से क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि आप जो सेल्सियस स्केल बनाओगे उस सेल्सियस स्केल में आप मानोगे 100 डिग्री सेल्सियस स्टीम पॉइंट, आप मानोगे 0 डिग्री सेल्सियस आइस पॉइंट। तो अगर आपने इसमें 39 लिया है तो बताओ इसमें जो है कितना हो जाएगा। हमने x मान लिया, हमें नहीं पता कुछ भी, तो हम क्या करेंगे, x मानते हुए सॉल्व करेंगे। तो अगर हमने इसे x मान लिया तो सॉल्यूशन का तरीका आपको पता है कैसे सॉल्व किया जाएगा। देखो भाई यहां ध्यान दो कैसे सॉल्व करेंगे इसे हम लोग। तो यहां से x, x minus thirty nine, ठीक है, x minus thirty nine lower fix point, अब अपर माइनस लोअर करेंगे एंड डिवाइडेड बाय 239 माइनस 39, ठीक है। अब बात करते हैं इस स्केल की, तो कंपेयर कर देंगे इससे हम लोग। तो भाई 39 माइनस 0 डिवाइडेड बाय 100 माइनस 0, यानी ये 100 हो जाएगा। सॉल्व करोगे यहां से तो x minus thirty nine divided by ये आ जाएगा 200 and this will be equal to 39 divided by 100। तो भाई दो बार में काट दो, बचा कितना 2, 39 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो देखो इसको मैं जो है अब यहां लिख रहा हूं, ठीक है, ध्यान देना। तो भाई कितना बचा x minus thirty nine, ठीक है, x minus thirty nine और 2 मल्टीप्लाई हो गया 39 के साथ, तो इसको मल्टीप्लाई करो तो nine two eighteen is equal to eight, बचा 1 और 3 1 4, यानी हो जाएगा कितना भाई, नहीं 3 2 6 और 2 गलत हो गया, रुको, नाइन टू एटीन एट बचा 1, 3 2 6 और 1 7, तो कितना हो जाएगा 78 हो जाएगा, ठीक है। और यहां से हम क्या करेंगे, x निकालेंगे, तो 39 को उधर ले जाओ तो 78 माइनस 39, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना आ जाएगा 39 डिग्री आ जाएगा। कितना आना चाहिए भाई, कितना आना चाहिए, कुछ गलती हुई क्या इसमें, कुछ गलती हुई क्या इसमें, बताओ जल्दी से, कुछ गलती हुई क्या इसमें भाई, कुछ गलती हुई क्या इसमें? हम क्या कर रहे थे? X माइनस थर्टी नाइन बिल्कुल सही किए हैं, सब कुछ सही किए हैं, बिल्कुल एक गलती हो गई है, एक गलती हो गई है, रुको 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 भाई, देख रहा हूं मैं ऑप्शन नहीं मैच हो रहा है, हम इसको रेज कर देते हैं, है ना, हम इसको रेज करते हैं भाई। यहां देखो गलती हमने कर दिया, हमें इसे प्लस करना था, ठीक है, तो हमने उसे प्लस करना था, हमने इसे माइनस कर दिया, इसलिए ऑप्शन मैच नहीं हो रहा है। चलो मैं इसे प्लस करता हूं, क्योंकि बेटा ये माइनस है ना, इधर माइनस है भाई, अब यहां मैंने डबल लिख दिया तो ये गलती होगी थोड़ा सा, मुझे लगता है इसे रेज करना पड़ेगा, मैं इसे पूरे रेज करता हूं। चलो देखो ध्यान दो, ऐसे लिखेंगे इसको हम लोग, हम लोग इसे कैसे लिखेंगे, तो लिखेंगे x माइनस थर्टी नाइन और divided by is equal to seventy eight and x is equal to seventy eight plus thirty nine, add करेंगे एट नाइन सेवनटीन बचा वन, थ्री सेवन टेन और वन, यानी एक सौ सत्रह डिग्री फ़ारेनहाइट या जो भी है डिग्री UNIT दिया हुआ है वो हो जाएगा एक सौ सत्रह डिग्री। तो ऑप्शन देखो, तो ऑप्शन है डी और UNIT क्या है, डब्ल्यू स्केल है, तो एक सौ सत्रह डिग्री डब्ल्यू हो जाएगा, एक सौ सत्रह डिग्री डब्ल्यू हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन, है ना। चलो थोड़ा सा देखो एरर हुआ प्लस माइनस का और आंसर मैच करना बंद हो गया, है ना, कोई ऑप्शन ही मैच नहीं हो रहा था भाई, मैं भी सोच रहा था कि 39 कैसे आ गया फिर से। चलो तो 117 डिग्री डब्ल्यू हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व हो गया। अगले सवाल की तरफ चलें, स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो, वरना पीडीएफ आपको मिलेगा ही। आगे हम बात करेंगे चेंज इन टेम्परेचर की। किसकी बात करेंगे? चेंज इन टेम्परेचर की बात करेंगे। भाई जो भी बच्चे लाइव बने हुए हमारे साथ, सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि सेशन को एक बार शेयर कर दो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग हैं। चेंज इन टेम्परेचर कैसे लिखा जाएगा, टेम्परेचर का चेंज, ध्यान दो। क्या पढ़ा आपने? आपने ये पढ़ा कि सर सेल्सियस स्केल पे 100 डिग्री सेल्सियस में बॉइलिंग पॉइंट ऑब्टेन हो जाती है और 0 डिग्री सेल्सियस में जो है स्टीम, उसको कहते हैं उसके आइस बन जाती है, है ना। आपने ये पढ़ा कि 373 केल्विन पर जो है स्टीम हो जाती है केल्विन स्केल में और 273 पर जो है 273 केल्विन पर आइस बन जाती है। आपने ये भी पढ़ा क्या कि फ़ारेनहाइट में 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पे जो है बॉइलिंग पॉइंट होता है और इसका 32 डिग्री जो है फ़ारेनहाइट ये है आइस पॉइंट। तो भाई हमने बताया था आपको स्टार्टिंग में ही, तो इनके बीच का गैप कितना है, 100 UNIT का गैप है, है ना। यहां पर भी देखो सर ये 100 UNIT का गैप है, यहां भी गैप्स कितने हैं, 100 यूनिट्स का गैप है। यहां पर गैप कितने हैं सर, 180 डिग्री फ़ारेनहाइट का गैप है, यानी 180 यूनिट्स कहते हैं हम लोग इसे, है ना, 180 यूनिट्स का गैप है। तो इससे हम क्या समझ रहे हैं, हम ये समझना चाहते हैं भाई कि अगर एक डिग्री सेल्सियस का चेंज हमने टेम्परेचर में किया सेल्सियस स्केल पे, तो केल्विन में भी कितना चेंज होगा, सेम होगा, क्योंकि इनके बीच का चेंज बराबर है। लेकिन फ़ारेनहाइट में 1.8 हो जाएगा, कितना होगा, 8।
यानी अगर आपने 10 डिग्री टेम्परेचर बढ़ाया है सेल्सियस में तो चेंज अगर केल्विन में लिखेंगे तो 10 ही होगा, लेकिन फ़ारेनहाइट में 18 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 18 हो जाएगा। तो भाई इसको फॉर्मूला कैसे बनेगा? तो पहला फॉर्मूला याद रखो, change in Celsius is equal to change in Kelvin, दोनों में चेंज बराबर बराबर होगा, 100 UNIT का, यहां भी 100 UNIT का, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला याद रखो चेंज का, तो केल्विन को हम करेंगे फ़ारेनहाइट से रिलेट, सॉरी कहते हैं सेल्सियस को फ़ारेनहाइट से, तो इसका हो जाएगा फाइव अपॉन नाइन और चेंज इन फ़ारेनहाइट। ये दो फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है, इन दोनों फॉर्मूले को आपको याद रखना है, ठीक है भाई। तो चेंज कितना हो जाएगा इसके बीच में, दो फॉर्मूले आपको यहां से याद रखना है, change in Celsius is equal to change in Kelvin, और यहां पर change in Celsius is equal to change in Fahrenheit हो जाएगा, बट फाइव इंटू नाइन के रेशियो मल्टीप्लाई होने के साथ, ठीक है। ये फॉर्मूला आप लिख सकेंगे चेंज के लिए। यहां तक क्लियर भाई? बताओ जल्दी से कमेंट करके एक बार, क्या सभी बच्चे को समझ में आया? बिल्कुल मजा आ रहा है, नहीं आ रहा है बताओ हाँ या ना, ठीक है। बढ़े आगे, अगले सवाल पे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव पे हम लोग आते हैं, इसे सॉल्व करते हैं हम लोग। देखो सवाल क्या कहता है, ये कह रहा है कि ये centigrade and a Fahrenheit thermometer are dipped. क्या किया आपने? आपने एक सेल्सियस स्केल लिया, सेंटीग्रेड थर्मोमीटर लिया, आपने एक फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर लिया, इन दोनों को आपने डिप किया किसमें? एक बॉइलिंग वाटर में। किसमें डिप किया आपने? बॉइलिंग वाटर में आपने डिप किया। And the water temperature is lowered until the Fahrenheit thermometer register 140 degree Fahrenheit. सुनो ध्यान से, मैं बताता हूं क्या किया आपने। सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दो स्केल लिया। मान लो कि आपने जो है बॉइलिंग वाटर में डुबोया ना, तो ये रहा हमारा कंटेनर, इसमें खूब मस्त एकदम बिल्कुल जो है हम लोग बॉइलिंग वाटर कर रहे हैं, बॉयल कर रहे हैं। सुबह सुबह ठंडे ठंडे पानी से नहाने में ठंड लगती है, गर्म कर रहे हैं पानी को, और हमें तभी सूझ गया प्रैक्टिकल करने का कि चलो आज फिजिक्स का फिजिक्स का प्रैक्टिकल करते हैं। तो हमने क्या किया, हमने जो है इसमें एक डिप किया, कौन सा स्केल? सेंटीग्रेड स्केल, और एक डिप किया हमने इसमें फ़ारेनहाइट स्केल। अगर पानी गर्म हो रही है, ध्यान से सुनना इस बात को, अगर वाटर गर्म हो रही है तो भाई फ़ारेनहाइट में कितना, 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पे बॉइलिंग होगा, और अगर हम सेल्सियस की बात करें तो 100 डिग्री सेल्सियस पर क्या होगा सर, बॉइलिंग पॉइंट तो इसकी इतनी होगी, है ना। बॉइलिंग के लिए तो सेल्सियस स्केल पे 100 डिग्री और फ़ारेनहाइट पे 212 डिग्री हो जाएगी। क्लियर यहां तक? चलो आगे बढ़ते हैं, इसमें क्वेश्चन क्या कहता है आगे। अब ये कह रहा है कि the water temperature is lowered until the Fahrenheit thermometer register 140 degree Fahrenheit. यानी जब आपने उस थर्मोमीटर को बाहर निकाल दिया वाटर से, तब आपने क्या देखा, टेम्परेचर गिरते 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 कितना हो गया, 140 डिग्री फ़ारेनहाइट हो गया। अब क्या पूछता आपसे, what is the fall in temperature as registered by the centigrade thermometer.
अगर टेम्परेचर फॉरेनहाइट का गिरते गिरते 140 हो गया तो बताओ सेल्सियस में गिरते गिरते कितना होगा? सेल्सियस में पूछना चाहते हैं आपसे, कैसे लिखेंगे? तो सर अभी अभी आपने रिलेशन पढ़ाया था, क्या पढ़ाए थे? देखो पिछले स्लाइड में हमने पढ़ाया है ये, ये रिलेशन पढ़ाया हमने सेल्सियस और फॉरेनहाइट के बीच में, इसको यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे sir? Delta C is equal to five divided by nine into delta F, ठीक है, ध्यान देना कैसे लिखोगे। तो भाई मैक्सिमम 212 होता है, गिरते गिरते कहां तक आ गया? 140 तक, तो चेंज कितने का हुआ है? सब्ट्रैक्ट कर दें इसमें से, तो भाई यहां से सब्ट्रैक्ट होगा 60 72, यानी चेंज कितने का हुआ है फॉरेनहाइट में? 72 का हुआ है। कितने का हुआ है? 72 का हुआ है। तो यहां से पुट कर देंगे 5 डिवाइडेड बाय 9 मल्टीप्लाई 72, सॉल्व करो, 9 से 8 बार में काट दो और 8 5 40 डिग्री सेल्सियस का चेंज आएगा सेल्सियस स्केल में। कितना आएगा भाई? 4। चलो देखो थर्मल एक्सपेंशन है ना, तो थर्मल एक्सपेंशन पढ़ने वाले अब नेक्स्ट टॉपिक, न्यू टॉपिक, बहुत मजा आने वाला है आपको थर्मल एक्सपेंशन पढ़ने में भी। तो अब तक हमने 5 सवाल प्रैक्टिस किया सेल्सियस स्केल पे, टेम्परेचर कन्वर्जन पे, और भी सवाल अगर आपको लग रहे हैं प्रैक्टिस करने हैं तो मैं आपको डेफिनेटली उसका एक अलग सेशन लेके आऊंगा, सिर्फ प्रैक्टिस सेशन, जिसमें पूरे चैप्टर का एक साथ हम लोग 3-4 घंटे जितने लगने वाले हैं धुन के करेंगे तैयारी, बढ़िया क्वेश्चन प्रैक्टिस कराएंगे। फिलहाल मैं आपको कुछ कुछ प्रैक्टिस कराते जाता हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थ्योरी के साथ साथ, ठीक है। चलिए तो बोलो एक बार सभी बच्चे, जितने बच्चे लाइव है हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बताइए एक बार स्टार्ट करें थर्मल एक्सपेंशन, बढ़े आगे थर्मल एक्सपेंशन की तरफ। कहीं आप फैल तो नहीं गए है ना, कहीं आप तो नहीं फैल गए है ना। चलिए तो हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या भाई, कैसे टेम्परेचर बढ़ाने पर कोई चीज फैलती है, एक्सपेंशन कैसे होता है, फैलना। एक्सपेंशन का मतलब होता है फैलना और थर्मल का मतलब टेम्परेचर बढ़ाने पर, हीट देने पर कैसे कोई चीज एक्सपेंड करती है, इसकी बात होने वाली है। अब थर्मल एक्सपेंशन कहानी होने वाली है इसके बारे में, ठीक है। चलो तो एक सवाल लेते हैं, बहुत आसान सा सवाल है हमारे सामने स्क्रीन पे, और हम सवाल शुरू करेंगे इसी क्वेश्चन से शुरू करेंगे भाई, इस सवाल को सॉल्व करते हुए शुरू करेंगे हम लोग इस टॉपिक को। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। सवाल यह है कि दो होल्स हैं, two holes, black colour visible नहीं है, कौन सा कलर विजिबल होगा, व्हाइट लेते हैं चलो, क्योंकि व्हाइट में लिखा हमने है ब्लू पे। तो भाई दो होल्स हैं, टू होल्स हैं ऑफ अनइक्वल डायमीटर। देखो ध्यान देना है कि यहां पर हमने एक सीट लिया है, मान लो कोई मेटल सीट है, ठीक है, और हमने दो होल बना दिया हमने यहाँ पे, एक होल हमने यहां बनाया यूं, एक होल हमने बनाया और एक होल हमने मेटल सीट के दूसरे कोने पर बना दिया है। तो दो होल हमने बनाया और दोनों का डायमीटर अलग अलग है, एक का डायमीटर D1 है, दूसरे का D2 है। और सबसे जरूरी सूचना क्या दिया हुआ है भाई, D2 बड़ा है D1 से, किससे, D1 से, D2 is greater than D1। और कह रहा कि cut in a metal sheet, एक मेटल सीट में दो होल बना दिया आपने, दो छेद कर दिया, एक का डायमीटर D1, दूसरे का डायमीटर D2, और D2 बड़ा है D, नहीं गलत हो गया भाई, D1 बड़ा है D2 से, है ना, D1 बड़ा है D2 से। देखो देखो खुद देखो, बड़ा गोला ये है, छोटा गोला ये है, D1 बड़ा है D2 से, हाँ D1 बड़ा है D2 से। क्वेश्चन में भी यहां दिया हुआ था, मास्टर थोड़ा सा जो है कुछ और सोच रहा था इसलिए गलत लिख दिया, ठीक है, चलो कोई बात नहीं।
तो बात क्या है इस क्वेश्चन में, कह रहा है कि if the sheet is heated, अगर आपने इस मेटल सीट को हीट किया तो बताना है आपको क्या होगा। हम अगर थर्मल एक्सपेंशन नहीं भी पढ़े हैं तब भी बता देंगे, है ना, कॉमन बात है। अगर आप थर्मल थर्मली से एक्सपेंड कर देंगे, इस सीट को आप अगर हीट कर देंगे तो हीट करने के बाद क्या होगा, एक्सपेंशन होगा। लेकिन ये थोड़ा सा समझ में आना मुश्किल हो जाएगा कि इसका डायमीटर बढ़ेगा कि घटेगा, है ना, डायमीटर बढ़ेगा या घटेगा। इसको करेंगे हम, जरा सा पहले डिस्कशन कर लेते हैं टॉपिक्स पे, है ना। इस टॉपिक्स पे कहानी जरा पढ़ लेते हैं हम लोग, हैं कुछ कुछ बातें। ये रहा हमारे सामने, ऐसे हम मान लेते हैं कि भाई थर्मल एक्सपेंशन को समझने के लिए एक पॉइंट लेते हैं ए, दूसरा पॉइंट लेते हैं यहाँ पे बी, एक पॉइंट है इसमें ए, एक पॉइंट है बी। ध्यान से समझो इस बात को। थर्मल एक्सपेंशन के लिए भाई ऊपर जा तू, हाँ चलो ठीक है, ध्यान से देखो कि हम क्या समझाना चाह रहे हैं। Thermal expansion in solid, solid में थर्मल एक्सपेंशन कैसे होता है? तो distance between any two points, यानी किसी भी सॉलिड मटेरियल में किसी भी दो पॉइंट का distance, distance between any two points on a solid increases with increases in temperature. इसका मतलब क्या हुआ, क्या हुआ इसका मतलब समझो इस बात को। यानी एक सॉलिड मटेरियल है मान लो, ठीक है, आपने दो पॉइंट ले लिया ए और बी, जब आप इसे हीट करेंगे ना तो ए से बी की दूरी बढ़ जाएगी। क्या होगी, ए और बी की दूरी बढ़ जाएगी, क्योंकि मटेरियल एक्सपेंड हो रहा है। सोच के देखो क्यों एक्सपेंशन होता है किसी भी मटेरियल में गर्म करने पर। थोड़ी सी कहानी आपको सुनाते हैं, दो मिनट, फिर आएंगे इस क्वेश्चन में वापस। जनरली क्या होता है कि कोई भी सॉलिड मटेरियल रूम टेम्परेचर पर उसके पास ऑलरेडी थर्मल एनर्जी होती है, तो मस्त थर्मल एक्साइटेशन कर रहा होता है, वाइब्रेशन कर रहा होता है वो, ठीक है। लेकिन आप क्या करते हैं, उसे और एनर्जी दे देते हैं, तो अब इलेक्ट्रॉन जो है अब क्या करता है, उसके अंदर एटम्स के अंदर जो है और ज्यादा एनर्जी मिलने के कारण उसके वाइब्रेशंस और ज्यादा होने जाते हैं स्टार्ट, तेज वाइब्रेशन, यानी दो एटम्स के बीच में कोलिजन और तेज होने लग जाता है, और वो एटम कोशिश करेगा कि और गैप मिले, और गैप मिले, और उनके कोलिजन के कारण उनके बीच में गैप बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि एनर्जी मिलती है, खूब सारा कोलिजन करना स्टार्ट कर देगा वो। इस कारण से मटेरियल क्या होता है, धीरे धीरे एक्सपेंड होने लगता है, और एक्सपेंशन के कारण किसी दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस बढ़ जाता है, ये कारण होता है, ठीक है। तो एक्सपेंशन के कारण, तो मान लेते हैं यहां पर डिस्टेंस इसके बीच में था एक्स, क्या माना हमने भाई, हमने मान लिया कि यहां पर इनके बीच का डिस्टेंस कितना था, एक्स था, ठीक है। इसके बीच का डिस्टेंस हमने मान लिया एक्स है। यहां पर क्या होगा भाई, चेंज हो जाएगा, तो एक्स प्लस डेल्टा एक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक्स प्लस डेल्टा एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसके बीच का distance x plus delta x हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ गया कि जब भी किसी सॉलिड मटेरियल को हीट करेंगे, उनको हीट करने के बाद उस मटेरियल में कोई भी दो पॉइंट लेंगे, उसके बीच का डिस्टेंस बढ़ जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने पर। ये कहानी हमें समझ में आ गई है, तो अब हम आते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने पर। तो भाई हम क्या करेंगे यहाँ पे, ध्यान दो, हम क्या करेंगे, हम यहां पर एक पॉइंट मान लेंगे ए और एक पॉइंट हम यहां मान लेंगे बी। जब इस सीट को हीट करेंगे क्या इन दोनों पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस बढ़ेगा? एग्जैक्टली सर डिस्टेंस बढ़ेगा, बिल्कुल हाँ डिस्टेंस बढ़ेगा, ठीक है। तो इनके बीच में अगर डिस्टेंस बढ़ता है, इनके बीच में अगर डिस्टेंस बढ़ता है तो डायमीटर तो बढ़ेगा ना, बोलो हाँ या ना? हाँ सर डायमीटर बढ़ेगा। क्या यहां पर भी यही काम होगा? हाँ सर, मान लो कि एक पॉइंट पी है और एक पॉइंट क्यू है, इनके बीच का भी डिस्टेंस बढ़ेगा, डायमीटर डी टू भी बढ़ेगा। ऑब्वियस सी बात है डी वन और डी टू दोनों बढ़ रहा है, ऑप्शन में चुनते हम लोग हैं कौन सा। भाई क्या बात है, ये बैंक वाले मुझे बहुत ज्यादा फोन करते हैं, मुझे पता नहीं मैं शकल से भी गरीब लगता हूं क्या, इन बैंक वालों को देख भी लेते हैं कभी कभी लाइव क्लास में, फोन पे फोन किए जा रहे हैं, इनको मुझे ही लोन देना है सिर्फ, है ना। चलो ध्यान दो, ये लोन के लिए फोन आते रहते हैं बैंक वालों के, भाई मुझे पढ़ा लेने दो पहले। चलो ध्यान दो, अरे ऑप्शन कैसे कैसे हो गया भाई, ऑप्शन कैसे कैसे हो गया है, हाँ ऐसे होना चाहिए था इसको, थोड़ा बहुत टाइपिंग एरर हो गया, कोई बात नहीं। चलो हम क्या पता लगाए भाई, हमने पता लगाया कि जब आप हीट करेंगे तो इस मेटल सीट का, ओ हो हो तुम भी भाग रहे हो, तुम भी भाग रहे हो, मिटाता हूं मैं इसे, हाँ चलो मैं पेन सेलेक्ट कर लेता हूं यहां से, ठीक है। हाँ तो हमने क्या देखा भाई कि जब हम इस मेटल सीट को हीट करेंगे तो D1 और D2 दोनों बढ़ रहा है। ऑप्शन में चुनिए, देखिए ध्यान दीजिए, both D1 and D2 will increases, यानी बी ऑप्शन होना चाहिए था इसको, इसको क्या होना चाहिए था, इसको होना चाहिए था बी होना चाहिए था, इसको सी होना चाहिए था, तभी तो सही होगा। ऑप्शन की टाइपिंग गलत हो गई है, यानी यहां पर होता बी और बी है सही जवाब, यहां होगा सी और ये होगा डी, ठीक है। तो B is the correct option. D1 और D2 दोनों का डायमीटर क्या होगा, बढ़ेगा, दोनों का डायमीटर क्या होगा भाई, बढ़ जाएगा, ठीक है। यहां तक क्लियर। चलो अगले सवाल पे आते हैं। एक और सवाल आपके सामने है भाई, एक और सवाल है, फिर से बताओ इस क्वेश्चन में के बारे में क्या राय है तुम्हारी, पता लगाएं जरा। क्या कहता है देखो ध्यान दो, ए सॉलिड बॉल, थिकनेस कम करो, थिकनेस कम करो मास्टर, चलो हाँ थिकनेस कम कर दिया हमने, ठीक है, वरना थिकनेस बहुत ज्यादा था, पता लग रहा था कि कुछ और लिखा रहा है। ओहो तू भी ऊपर जा रहा है भाई, तू नीचे रह, चलो यहां से रखते हम लोग हैं। तो सवाल क्या है, सवाल यह है कि a solid ball of metal, एक सॉलिड बॉल है मेटल का, किसका, एक सॉलिड बॉल है मेटल का, भाई कलर बदलो, कलर बदलो, कलर बदलो, हाँ चलो, तो एक सॉलिड बॉल है मेटल का, has a concentric spherical cavity. ध्यान से देखना, ये एक पीले रंग का जो दिख रहा है ना आपको बड़ा सा, ये एक स्फेरिकल बॉल है, ये एक सॉलिड स्फेरिकल बॉल है, और ये कह रहा है कि मेटल का ही ये बना हुआ, किसका, मेटल का, कॉन्सेंट्रिक स्फेरिकल कैविटी है, यानी इसके अंदर ये एक कॉन्सेंट्रिक स्फेरिकल कैविटी है, ठीक है। अब ध्यान देना, इन सबको देखना भूल जाओ, कुछ भी नहीं है, ये सब मिटा देता हूं मैं, है ना, ये सब मिटा देता हूं भाई। चलो अब यहां ध्यान दो, अब ये कह रहा है कि कैविटी है within it, if the ball is heated, अगर आपने इस स्फेरिकल बॉल को हीट किया, the volume of the cavity, इस कैविटी का वॉल्यूम, कैविटी का मतलब होल, बताओ इस होल का वॉल्यूम बढ़ेगा या घटेगा, इस होल का वॉल्यूम बढ़ेगा या घटेगा, है ना।
कह रहे बहुत पैसे हैं आपके पास इसलिए लोन वालों के फोन आते हैं। भाई लोन वाले गरीब आदमी को फोन करते रहते हैं, देखो फिर फोन आ रहा है। इन बैंक वालों को मैं जो है ना अकाउंट बंद करा दूंगा, मैं इनसे कह दूंगा भाई मेरा अकाउंट बंद करो, तुम्हारे बस का नहीं है मेरा अकाउंट चला पाना, परेशान करते बहुत ज्यादा है ना। और ये कह रहा है कि आपके पास बहुत पैसे हैं इसलिए लोन वालों के फोन आते हैं। <laughs> चलो ध्यान दो, ऐसा नहीं है गरीब आदमियों में बहुत ज्यादा। चलो ध्यान दो यहाँ पे। तो भाई जब इसको हीट करेंगे हम तो क्या होगा, इस कैविटी का वॉल्यूम एक्सपेंड करेगा। जब आप इस स्फेरिकल बॉल को हीट करेंगे तो इनका वॉल्यूम क्या होगा, धीरे धीरे एक्सपेंड होना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर एक्सपेंड होगा, आपने अभी पढ़ा ना जस्ट कि अगर दो पॉइंट हम मान लें एक्स और वाई, तो इनके बीच का डिस्टेंस बढ़ेगा, तो वॉल्यूम का एक्सपेंशन होगा, तो वॉल्यूम क्या होगा सर, इंक्रीज करेगा। वॉल्यूम क्या करेगा, वॉल्यूम जो है इंक्रीज करना स्टार्ट कर देगा। किसका, इसकी कैविटी का, यह ध्यान रखना है, ठीक है। इसके कैविटी का वॉल्यूम एक्सपेंड होना स्टार्ट हो जाएगा। भाई I hope कि आपको थर्मल एक्सपेंशन की छोटी छोटी बात तो समझ में आ गई है, है ना, बात समझ में आ गई आपको। अब आते हैं थोड़ी सी हम और गहरी और बड़ी बात करने स्टार्ट करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग जो है बड़ी बड़ी बातें समझते हैं इसमें। थर्मल एक्सपेंशन की बात करेंगे हम लोग। थर्मल एक्सपेंशन तीन टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं भाई? अगर हम बात करें थर्मल एक्सपेंशन की तो कितने टाइप के होते हैं thermal expansion? Sir thermal expansion तीन टाइप के हमें पढ़ने होते हैं सिलेबस में, हमें तीन टाइप के पढ़ने होते हैं। कौन कौन से भाई? पहला है आपको पढ़ना लीनियर एक्सपेंशन। कौन सा पढ़ना है आपको? पढ़ना है लीनियर एक्सपेंशन। दूसरा पढ़ना है आपको एरियल एक्सपेंशन, ठीक है, एरियल एक्सपेंशन पढ़ना है आपको, इसी का दूसरा नाम है सुपरफेशियल। और तीसरा पढ़ेंगे आप वॉल्यूम एक्सपेंशन, या फिर आप इसे कह सकते हैं एक्सपेंशन, आप इसे कह सकते हैं क्या, क्यूबिकल एक्सपेंशन, क्यूबिक एक्सपेंशन, ठीक है। तीन टाइप के एक्सपेंशन पढ़ने। पहला स्टार्ट करते हैं हम लोग लीनियर एक्सपेंशन से कहानी। अपनी कहानी कहां से स्टार्ट होगी? लीनियर एक्सपेंशन से स्टार्ट होगी। तो चलो आओ पहले देखते हैं हम लोग हैं लीनियर एक्सपेंशन, ठीक है। ये रहा हमारे सामने लीनियर एक्सपेंशन। तो भाई हमने क्या किया यहाँ पे, हमने एक एल लेंथ का रॉड ले लिया है, ठीक है। क्या लिया हमने यहाँ पे भाई, हमने यहाँ पे एल लेंथ का एक रॉड ले लिया है, ठीक है। इसका लेंथ कितना हमने माना, इनिशियल एल नॉट हमने माना इसका, ठीक है। हमने क्या किया, इसे हीट करना स्टार्ट कर दिया। क्या किया हमने इसे, हमने डेल्टा टी टेम्परेचर देकर हमने इसको हीट करना स्टार्ट कर दिया। जब हमने हीट किया तो रॉड में क्या हुआ, एक्सपेंशन हो गया, लीनियरली फैल गया, एकदम पूरा फैल गया ये, ठीक है, इस तरह से ये फैल गया। तो हमने कितना माना इसका न्यू लेंथ, हमने माना इसका न्यू लेंथ एल डैश। कितना माना हमने, एल डैश माना। और एल डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो sir L naught plus delta L कितनी हो जाएगी, L naught plus delta L. Change in length का एक फॉर्मूला याद करो, चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला कितना होगा भाई, तो sir original length alpha into delta T, ये हो जाएगा फॉर्मूला किसका, चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला हो जाएगा। यहां से डेल्टा एल क्या हो जाएगा सर, डेल्टा एल हो जाएगा चेंज इन लेंथ क्या हो जाएगा? चेंज इन लेंथ हो जाएगा डेल्टा एल। भाई एल नॉट क्या हो जाएगा सर? एल नॉट हो जाएगा इनिशियल लेंथ। क्या हो जाएगा ये? एल नॉट हो जाएगा इनिशियल लेंथ। अल्फा क्या है? अल्फा है coefficient of thermal expansion, coefficient of, यहां पर लीनियर चर्चा हो रही है तो हम लिखेंगे लीनियर एक्सपेंशन। क्या लिखेंगे हम इसे? लीनियर एक्सपेंशन लिखेंगे, ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। और यहां से टी क्या है? तो टी है सर चेंज इन टेम्परेचर। क्या है? चेंज इन टेम्परेचर, टेम्परेचर है ना, ऐसे कर दो अंग्रेजी खराब हो जाएगी, है ना, टेम्परेचर, ठीक है। तो इनके नाम आपको पता लग गए। चलो अब बात करते हैं यहां से फॉर्मूले बनाने की। तो भाई आपको यह पता है कि चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला क्या होगा? Original length L naught into alpha delta T, ठीक है। हम बात करते हैं इसको इसमें पुट कर देंगे तो भाई क्या हो जाएगा सर? एल डैश हो जाएगा L naught plus delta L. तो आप यहां से एल नॉट को एल नॉट रखो और डेल्टा एल का वैल्यू रख दो, L naught alpha delta T, ठीक है, ऐसे आप रख दीजिए इसको। तो भाई क्या हो जाएगा sir? L naught L naught को कॉमन ले लो सर, तो कॉमन ले लेंगे तो one plus alpha delta T, यानी ये हो जाएगा बेटा न्यू लेंथ का फॉर्मूला। क्या हो जाएगा ये? ये हो जाएगा, गुलाबी करते हैं थोड़ा सा शाम गुलाबी है ना, गुलाबी रंग से लिखते हैं हम लोग हैं। तो ये हो जाएगा हमारा क्या भाई, न्यू लेंथ का फॉर्मूला। तो दो फॉर्मूले याद रखने, एक आपको ये और एक दूसरा फॉर्मूला ये, दो फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। इन दोनों फॉर्मूले से आप लीनियर एक्सपेंशन का कोई भी क्वेश्चन धुआं धुआं कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी क्वेश्चन को आप धुआं धुआं कर सकते हैं, मेरा दावा है। और अभी हम आपको करके दिखाएंगे भी, कई सारे सवाल करेंगे भी सॉल्व पे हम लोग, ठीक है। चलो आगे बढ़े, बोलो हाँ या ना एक बार, सभी बच्चे बोलो जल्दी से हाँ या ना, जो भी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं बताइए जल्दी से एक बार, स्टार्ट करें, आगे बढ़े, है ना। चलो कुणाल शर्मा कह रहा है आपकी इनकम एक लाख पर मंथ है, तुम छापा मरवाओगे क्या? सीबीआई वाले आ जाएंगे घर को, है ना, इनकम टैक्स वाले आ जाएंगे, भाई पैसा कहाँ से लाया इतना मास्टर, निकाल जल्दी से, है ना, इनकम टैक्स नहीं भर रहा है, एक लाख रुपए महीने, बारह महीने में बारह लाख रुपए कमा लिए, बारह लाख रुपए कमा लिए, तो हमें पता है हम तो इनकम टैक्स भरना चाहिए हमें, हम इनकम टैक्स नहीं भर रहे हैं, हम गैर जिम्मेदार नागरिक हैं, तो सीबीआई वाले जो है आएंगे और उठा के ले जाएंगे, पढ़ाएगा तुम्हें कौन फिर? ऐसे कमेंट मत किया करो बिल्कुल भी कमेंट सेक्शन में कि एक लाख रुपए कमा रहे हैं, वरना लीक हो जाएगा खबर ये, है ना, ऐसे खबर मत फैलाओ बिल्कुल भी। चलो पढ़ना है ना, आगे बढ़ते हैं इसके बाद। अब अगला टॉपिक हमारे सामने, भाई तुझे मिटाया था हमने, इसे मिटाया था हमने, पता नहीं कैसे जग गया फिर से ये। चलो तो इसे हम मिटा देते हैं भाई, इसे हम मिटा देते हैं, मोटे वाले पेन लेते हैं और इसको मिटाते हैं। मिट जा मिट जा मिट जा मिट जा, जल्दी मिट जा, हाँ मिट जा मिट जा। चलो हाँ अब ध्यान दो, मिट गया ये। क्या करना है हमें भाई, हमें इसे भी मिटाना है पहले, एक बार और एक मिनट रुकना, बस इसे भी मिटा लो जस्ट, थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो गया आज, है ना, हम क्या करने वाले हैं, हम ग्राफ ड्रॉ करने वाले हैं किस किस के बीच में, length, length versus length versus delta T, यानी हम लेंथ और टेम्परेचर के बीच में, किसके बीच में भाई, लेंथ और टेम्परेचर के बीच में ग्राफ ड्रॉ करने वाले हैं, ठीक है, लेंथ और टेम्परेचर के बीच में ग्राफ ड्रॉ करने वाले हैं। तो क्या फॉर्मूला अभी हमने पढ़ा था, हमने अभी फॉर्मूला पढ़ा, पेन को करा जाए ठीक है ना। तो एल का फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा सर, एल का फॉर्मूला हमने पढ़ा था L naught plus plus delta L, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा था। क्या लिख सकते हो एल को, एल को आप लिख सकते हैं sir L naught plus L naught alpha delta T लिख सकते हैं। इसको ऐसे लिख लो, इसको लिखो ऐसे L naught alpha delta T, ठीक है, और इसके बाद एल नॉट लिख दीजिए, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला। ये आपने पढ़ा अभी जस्ट, यही हमने पढ़ाया था। हमने एल नॉट को कॉमन लेके एक फॉर्मूला बना दिया था one plus L alpha delta T, हम नहीं बना रहे यहां, आप बस इसको ऐसे याद रखिए, ठीक है, यहां तक क्लियर है भाई। अब ध्यान दो, हम ग्राफ किस किस के बीच में ड्रॉ करने वाले हैं, लेंथ और टेम्परेचर के बीच में, चेंज इन टेम्परेचर के बीच में। तो भाई हम लेंथ को रखते हैं वाई एक्सिस पे, किस पे रखेंगे इसको हम, वाई एक्सिस पे, और चेंज इन टेम्परेचर को हम रख रहे हैं एक्स एक्सिस पे। किस पे रख रहे हैं भाई, एक्स एक्सिस पे रख रहे हैं इसको हम लोग, ठीक है। तो ग्राफ कैसे ड्रॉ होगा भाई, ध्यान दो, ध्यान दो, ग्राफ हम ऐसे बनाते हैं, एक्स एक्सिस पे हमने क्या ले लिया, हमने ले लिया चेंज इन टेम्परेचर, और वाई एक्सिस पे हमने क्या ले लिया, वाई एक्सिस पे हमने ले लिया लेंथ, ठीक है। ये हो गया हमारा वाई एक्सिस और ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस। ध्यान देना, अगर मैं इसको ये कह दूं कि ये वाला जो टर्म दिख रहा है आपको, ये हमारा हो जाएगा एम, यानी स्लोप। क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा हमारा स्लोप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्लोप हो जाएगा, और ये हमारा हो जाएगा वाई इंटरसेप्ट। क्या हो जाएगा भाई, तो इसे आप कहेंगे वाई इंटरसेप्ट। तो भाई ये होता है वाई इंटरसेप्ट, ठीक है। तो भाई वाई इंटरसेप्ट भी कैसा है, पॉजिटिव है देखो, और स्लोप भी हमारा कैसा है सर, स्लोप भी पॉजिटिव है। तो भाई अगर हम यहां से वाई इंटरसेप्ट बना लें एल नॉट, तो ग्राफ हमारा कैसे स्टार्ट होगा सर, लीनियर ग्राफ होगा, क्योंकि दोनों पॉजिटिव है और दोनों की वैल्यू कितनी है भाई, वन और वन, ठीक है। तो ये लीनियर ग्राफ बन जाएगा हमारे इसके बीच में। कैसे बनेगा ग्राफ, लीनियर ग्राफ बन जाएगा। मिटाते हैं, थोड़ा सा गंदा ग्राफ बना दिया हमने, है ना। तो ग्राफ कैसा बन जाएगा भाई सर, ये हो जाएगा हमारा वाई इंटरसेप्ट और ये ग्राफ बन जाएगा ऐसे हमारा लीनियर ग्राफ। किसके किसके बीच में, लेंथ और डेल्टा टी के बीच में ग्राफ आप बनाएंगे। स्लोप लिखना चाहेंगे तो यहां से थीटा और स्लोप कितना हो जाएगा, टेन थीटा के बराबर हो जाएगा। स्लोप कितना हो जाएगा, टेन थीटा के बराबर हो जाएगा। तो यहां से हम एल अल्फा टी लिख सकते हैं, यहां से हम ना इस तरह से हम स्लोप भी इसका लिख देंगे। तो ये हो गया हमारा ग्राफ किस किस के बीच में, एल और वर्सेस डेल्टा टी के बीच में। कई बार ग्राफिकल क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो ग्राफिकल क्वेश्चन पूछने पर जो है आसानी से हो जाएगा, है ना। क्या पूछ रहे हो भाई सर, एक बार दोबारा बताना। देखो ध्यान दो, मैंने क्या किया इसमें, कोई भी ऐसा हमने जादू की झप्पी नहीं किया इसमें, ध्यान दो। देखो लेंथ आप यहां से लिख सकते हैं कितना, L is equal to L naught plus change in length, ठीक है।
लेंथ को आप क्या लिखोगे भाई? एल नॉट और डेल्टा एल का वैल्यू आप क्या लिखेंगे? L naught alpha delta T. बिल्कुल सही है, हाँ सर, हमने बस इसको इधर उधर करके लिख दिया है। ध्यान देना, मैंने यहां से पहले लिख दिया L naught alpha delta T और यहां से एल नॉट को हमने लिखा इधर। क्यों सर आपने ऐसा लिखा? हमने इसीलिए ऐसा लिखा ताकि हम रिलेशन बना सकें अच्छे से। हम यहां से भी दिखा देते, हम यहां से भी रिलेशन एस्टेब्लिश कर देते, थोड़ा सा हमने सिस्टमेटिक ढंग से कर दिया। अब हमें क्या बनाना था भाई? लेंथ और डेल्टा टी, इनके बीच में हमें ग्राफ बनाना था। एक को हमने वाई एक्सिस पे ले लिया, हमने दूसरे को एक्स एक्सिस पे ले लिया। आप एक्स वाई इधर भी कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो हमने लेंथ को ले लिया वाई एक्सिस पे और टी को ले लिया हमने एक्स एक्सिस पे। भाई आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा स्ट्रेट लाइन का, y is equal to m into x plus c, याद है? इस रिलेशन को याद करो और देखो बिल्कुल एकदम इसका चेहरा इससे बिल्कुल सेम टू सेम मिलता है। ये वाला क्या टर्म हो गया? ये वाला टर्म हो गया m, ये हो गया x, x हमने माना ही था डेल्टा t को, ये क्या है? C intercept है, ठीक है। आप इसे क्या लिखेंगे? C intercept. तो इस तरह से हमने ग्राफ इसका स्ट्रेट लाइन ग्राफ ड्रॉ कर दिया वर्सेस भाई लेंथ वर्सेस डेल्टा टी का। क्लियर है? आगे बढ़े, आओ सवाल करते हैं लीनियर एक्सपेंशन पे सॉल्व, ठीक है। थोड़ा सा मजा लेते हैं हम लोग हैं, लीनियर एक्सपेंशन के सवाल सॉल्व करेंगे और एक बेहतरीन सवाल आपके सामने है भाई। चलो पढ़ते हैं पहले सवाल क्या कहता है। यह कह रहा है कि the length of a steel rod, एक स्टील रॉड है, इसका लेंथ पांच सेंटीमीटर ज्यादा है किससे? ब्रास रॉड से। कैसे लिखोगे? ऐसे लिखेंगे भाई, किससे ज्यादा है? स्टील रॉड का ब्रास से ज्यादा है। तो length of steel rod minus length of brass rod is equal to five centimetre. क्या बताओ लिख सकते हैं ऐसा? बिल्कुल हाँ सर लिख सकते हैं, ठीक है। ये बात हमने लिख लिया। अगला लाइन पढ़ते हैं इसके बाद हम लोग क्या कह रहा है ये, ध्यान दीजिए। If this difference in their length, अगर इनके लेंथ का डिफरेंस रिमेन्स द सेम, हमेशा सेम रहेगा, यानी जितना लेंथ में चेंज हुआ ब्रास में उतना ही हुआ स्टील में, तो इनका चेंज हमेशा पांच बना हुआ है, ठीक है। इनके बीच का डिस्टेंस कितना बना हुआ है? हमेशा फाइव बना हुआ है, ठीक है। एट ऑल टेम्परेचर, हर एक टेम्परेचर पे, चाहे आप टेम्परेचर कुछ भी क्यों ना ले ले, टेम्परेचर कांस्टेंट करा दो ना, ठीक है। Then the length of brass rod will be coefficient of linear expansion for steel. ध्यान देना अल्फा की वैल्यू दिया हुआ है किसके लिए? तो सर अल्फा स्टील दिया हुआ है, है ना, अल्फा स्टील दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है भाई? अल्फा स्टील दिया हुआ है, S T double E L, है ना, alpha S T double E L. तो अल्फा स्टील दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है भाई अल्फा स्टील? तो सर 12 into ten to the power minus six, twelve into ten to the power minus six और पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इसके बाद देखो अल्फा ब्रास भी दिया हुआ है, तो यहां लिख दो वैल्यू इसकी, अल्फा ब्रास हो जाएगा कितना? 18 into ten to the power minus six पर डिग्री सेल्सियस। इनकी वैल्यू हमें दे रखा है। आपसे क्या पूछना चाहा है इसने, आपसे क्या पूछा है इसने कि then the length of brass rod, आप मुझे बताइए ब्रास रॉड की लंबाई कितनी होगी। ठीक है, ब्रास रॉड की लंबाई कितनी होगी, कैसे निकालेंगे ब्रास रॉड की लंबाई? एक बात ध्यान से समझो, इस क्वेश्चन ने सबसे जरूरी बात जो हमें हिंट किया वो ये कि change in length of steel rod is equal to change in length of brass rod. क्या ये बात मैं कह सकता हूं? बिल्कुल कह सकते हैं सर, क्योंकि यहां इस लाइन को पढ़ो और देखो इसने कहा इसमें कि if the difference in their length is to remains the same, यानी इन दोनों का जो चेंज है वो बराबर है। ठीक है, इनके चेंज जो हमेशा बराबर हैं। अगर आप ये बात कह सकते हैं तो देखो भाई आगे पेज है ब्लैंक, हाँ है ब्लैंक, बहुत अच्छा, चलो ध्यान दो। तो हमने क्या लिखा, हमने दो बात इसमें लिखा है। पहला हमने लिखा length of steel minus length of brass is equal to five, ये लिख चुके हैं। दूसरी बात हमने क्या लिखा, हमने लिखा length of steel is equal to change in length of brass, ये जो है बराबर होगा। भाई चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला क्या लिखते हो, ओरिजिनल लेंथ ऑफ स्टील, ठीक है, into alpha delta T is equal to, इसके लिए भी क्या लिखोगे, length of brass alpha, alpha steel का, तो यहां पे ब्रास का और डेल्टा टी, डेल्टा टी दोनों में सेम है, काट दो यहां से। अब यहां से ध्यान देना, लेंथ ऑफ स्टील हमें नहीं पता, हम रख देते हैं, बट अल्फा स्टील दिया हुआ है कितना, 12 into ten to the power minus six. ध्यान दो, लेंथ ऑफ ब्रास हमें नहीं पता, यही तो पता बताना हमें पता करना है, लेकिन अल्फा दिया हुआ है कितना, 18 into ten to the power minus six. ध्यान दोगे, ten to the power minus six, काटो मिटाओ फिर से लिखता हूं मैं, length of brass into 18 into ten to the power minus six, ठीक है। तो भाई ten to the power minus six से माइनस सिक्स काट दो, और यहां से काटो भाई किसके टेबल में आएगा, तो 3 के टेबल में आ जाएगा सर, हाँ, तो 3 4 टाइम्स में काट दो इसे, और 6 टाइम्स में, तो 2 2 टाइम्स में काटो 3, यानी कितना आ गया, 2 times of length of steel और 3 times of length of brass आ गया। आपको इस वाले इक्वेशन की तरफ जाना है, क्योंकि आपको क्या बताना है, लेंथ ऑफ ब्रास, स्टील का वैल्यू रख दो ब्रास के टर्म में, तो कैसे निकालोगे, तो भाई स्टील की वैल्यू हो जाएगी 3/2 लेंथ ऑफ ब्रास। क्या आप ऐसे लिख सकते हैं इसको? हाँ सर लिख सकते हैं। अब इस वाले इक्वेशन को उठा के ले चलो इसमें, तो देखो क्या हो जाएगा। तो हमने क्या लिखा भाई सर, आपने लिखा लेंथ ऑफ स्टील जो है वो हो जाएगा 3/2 लेंथ ऑफ ब्रास, और वहां से ऑलरेडी क्या है, length of steel minus length of brass is equal to 5। ये वाला इक्वेशन पुट करो, 3/2 length of brass minus length of Minus length of brass हो जाएगा ये इज इक्वल टू फाइव। सब्ट्रैक्ट कर दो भाई, यहाँ से एलसीएम ले लो, फ्रैक्शन ले लो, तो ये हो जाएगा टू, यहाँ से three L B minus two L B is equal to five. Solve करो तो सॉल्व करोगे तो थ्री माइनस टू हो जाएगा वन एल बी और मल्टीप्लाई कर दो यानी टेन सेंटीमीटर हो जाएगा लेंथ ऑफ ब्रास। ये हो जाएगा इसका सही आंसर। तो देखो ऑप्शन में है टेन सेंटीमीटर, ऑप्शन में है टेन सेंटीमीटर, एग्जैक्टली है, बिल्कुल सही सर, हाँ है। तो D is the correct option, D is the correct option. हाँ बिल्कुल, भटकती आत्मा बता चुके हैं, D is the correct option. Kunal Sharma बता रहे हैं D is the correct option, ठीक है। तो इस तरह से आप दस सेंटीमीटर इसका आंसर बना लेंगे, है ना आसान? बताओ जल्दी से। क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व हो चुका है, यानी अब तक हम लोग क्लास में, अपने क्लास में आठ सवाल सॉल्व कर चुके हैं। आगे बढ़े भाई, बताओ बच्चे, आगे बढ़े हम लोग, आगे बढ़े। चलिए अगले सवाल पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे सामने है। क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़िए जल्दी से, करते हैं एक्सप्लेन और करते हैं इसका भी हम लोग काम तमाम। क्या कह रहा है? Coefficient of linear expansion of brass and steel rod. दो रॉड दिए गए हैं, ब्रास और स्टील, और इन दोनों का लीनियर एक्सपेंशन कोफिशिएंट कितना है भाई? अल्फा वन और अल्फा टू है, ठीक है। Length of brass and steel rod are L one and L two. ध्यान देना, दो तरह के मटेरियल दिए गए हैं, ब्रास और स्टील, इनका जो है लीनियर कोफिशिएंट दिया हुआ है, expansion coefficient alpha one alpha two, length दिया हुआ है एल वन और एल टू। यहां एक और डेटा दिया हुआ है, if L two minus L one, अगर L two minus L one करेंगे ये हमेशा सेम है एट ऑल टेम्परेचर, ठीक है। यानी आपसे क्या कहा इसने है, सबसे जरूरी सूचना तो यही है कि L two minus L one करने पर ये हो जाता है कांस्टेंट। क्या हो जाता है? ये हो जाता है कांस्टेंट एट ऑल टेम्परेचर, हर एक टेम्परेचर पर ये कांस्टेंट हो जाता है। And which one of the following relation hold good, यानी इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। और ये देखो नीट के दो हज़ार सोलह का सवाल है, उन्नीस सौ निन्यानवे में नाइनटीन नाइनटी नाइन में भी पूछा था, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे? अगर इन दोनों के बीच का डिफरेंस कांस्टेंट हो जाता है, ध्यान दीजिएगा, चेंज अगर कांस्टेंट हो जाता है एट एनी टेम्परेचर, ठीक है, एट एनी टेम्परेचर, तो क्या आप ये लिख सकते हैं कि सर इनके बीच का डेल्टा एल टू और डेल्टा एल वन भी इक्वल हो जाएगा? हाँ बिल्कुल, क्योंकि हर एक टेम्परेचर पर इनके बीच का चेंज इक्वल है। तो अब यहां से हम क्या कर सकते हैं, डेल्टा एल टू की वैल्यू डालो, क्या लिखोगे यहां से भाई, तो लेंथ ऑफ स्टील और यहां से अल्फा वन लिख लो, या हम एक काम करते हैं इनके नाम लिखते हैं, है ना, वन टू करके लिखते हैं, क्योंकि इसने दिया है वन टू करके ही दिया है। क्या क्या दिया है भाई, ब्रास और स्टील दिया है, तो हम इसको ऐसे ही लिख लेते हैं ऑर्डर में। डेल्टा एल वन किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा एल टू के बराबर हो जाएगा। एल वन किसके लिए है, ब्रास के लिए है यहाँ पे, तो हम लिख लेंगे L one alpha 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 one हो जाएगा और डेल्टा टी, यहां से लिखेंगे एल टू अल्फा टू हो जाएगा और डेल्टा टी हो जाएगा। क्योंकि इसने कहा है कि एट ऑल टेम्परेचर सेम रहने वाला है, तो टेम्परेचर सेम रहने वाला है, तो इन दोनों को टेम्परेचर काट दीजिए, टी टी डेल्टा टी काट दीजिए, ठीक है।
अब यहां से आप देखें रिलेशन क्या मिला आपको, L one alpha one L two alpha two, क्या मिला, L one alpha one L two alpha two. अब देखो ये कौन से ऑप्शन में है, किस ऑप्शन में है, तो पहला ऑप्शन देखिए बी की तरफ जाइए आप, बी में बिल्कुल सही है, L alpha one L one alpha two L two, ठीक है। बच्चे कई बार इसकी तरफ चले जाते हैं, यहां ध्यान देना उल्टा लिखा हुआ है, अल्फा वन एल टू है, जबकि होना क्या चाहिए था एल वन अल्फा वन। तो सही जवाब क्या आएगा भाई इसका, सही जवाब आएगा sir L one alpha one is equal to L two alpha two, जो कि बी ऑप्शन में है भी, है ना, तो बी ऑप्शन में यही है, तो B is the correct option, ठीक है। इस सवाल का बी हो जाएगा सही जवाब। बोलो यहां तक क्लियर है भाई सभी को, यहां तक ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट सवाल की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, जल्दी सॉल्व करिए, बताइए, हम आपको कराते हैं। ध्यान दीजिए, कह रहा है कि एक कॉपर रॉड, एक कॉपर रॉड है 88 सेंटीमीटर का and aluminium rod of unknown length, यानी एक कॉपर रॉड लिया गया है जिसका लेंथ है 88 सेंटीमीटर, एक दूसरा रॉड है एल्यूमिनियम जिसका लेंथ हमें नहीं पता। Have their increases in length independent of increases in temperature, यानी क्या कह रहा है ये, आपको ये ध्यान देना है इस टर्म पे कि have their increases in length independent of increase in temperature, यानी कोई फर्क नहीं पड़ता टेम्परेचर में इंक्रीज होने से, इनका लेंथ जो है वो कांस्टेंट हो जाता है। क्या हो जा रहा है भाई, डेल्टा एल क्या हो जा रहा है, डेल्टा एल जो है वो कांस्टेंट हो जाता है, किसका, कॉपर और एल्यूमिनियम का। यानी आप यहां से कह सकते हैं, आप यहां से कह सकते हैं कि लेंथ ऑफ कॉपर जो है लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम के बराबर होगा, और ये क्या है, कांस्टेंट हो जा रहा है एट एनी टेम्परेचर, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा है, लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम रॉड बता दो। क्या पूछा है भाई यहां से, लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम रॉड बताइए, कैसे लिखेंगे लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम रॉड, बताओ जल्दी से कैसे लिखोगे। तो सर सेम करेंगे हम यहां से, इन दोनों के बीच का चेंज बराबर हो जाएगा, तो change of length of copper is equal to change in length of aluminium. Formula लगा दो जल्दी से, यहां से क्या लिखोगे, तो भाई length of copper into alpha C into delta T is equal to length of aluminium into alpha aluminium into delta C delta T. तो डेल्टा टी से डेल्टा टी काट दो, ये बराबर हो जाएगा। रिलेशन क्या आएगा, निकालना क्या हमें है, लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम, इसका फॉर्मूला बना देते हैं हम लोग हैं, ठीक है। तो भाई लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, length of copper alpha copper, copper के लिए हम सी लिख रहे हैं, ध्यान रखना, हालांकि सी यू होता है, ठीक है। तो यहां से हम क्या करेंगे, इसके बाद कुछ बचा क्या, हाँ बचा क्या हमारे पास, अल्फा सी बचा है, नहीं कहां चला गया भाई, हाँ ये बचा है ना हमारे पास, अल्फा एल्यूमिनियम बचा है, तो हम अल्फा एल्यूमिनियम रख देंगे। तो फॉर्मूला हमारे पास क्या बन के आया भाई, length of aluminium is equal to इस वाले टर्म को ऊपर और यहां जो बचा था उसको नीचे ले आए, तो length of copper, original length of copper alpha C divided by length alpha aluminium. अब देखो यहां से अल्फा कॉपर सी यू लिख लो, है ना, हम सी लिख रहे हैं, शॉर्ट में लिख रहे हैं सी, ठीक है, समझ जाइएगा, कार्बन नहीं है ये कॉपर है।
तो आप यहां से पुट करेंगे वैल्यू जल्दी से, क्या वैल्यू हो जाएगी देखो ध्यान दो, वैल्यू क्या हो जाएगा, इधर पुट करते हम लोग हैं भाई, है ना। तो लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम क्या हो जाएगा सर, वहां से पुट करेंगे तो लेंथ ऑफ कॉपर कितना दिया हुआ है, 88 सेंटीमीटर दिया हुआ है। देखो ध्यान दो स्टार्टिंग में ही दिया हुआ है, इसको मीटर में मत कन्वर्ट करो क्योंकि जो वैल्यू आएगा लेंथ का वो सेंटीमीटर में दिया हुआ है, ध्यान देना इसको मीटर में कन्वर्ट नहीं करना है। अल्फा सी कितना दिया हुआ है ध्यान दो, तो अल्फा सी दिया हुआ है 1.7 point seven into ten to the power minus five पर kelvin divided by alpha aluminium कितना दिया हुआ है तो 2.2 दिया हुआ है into ten to the power minus five. अब ध्यान दो क्या करेंगे हम इसके लिए, डेसिमल से डेसिमल को उड़ा दो, टेन टू the power five से टेन टू फाइव को उड़ा दो, यहां से काटो बाईस को चार बार में कट जाएगा ये, यानी फाइनल कितना आया फोर मल्टीप्लाई सेवनटीन, और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 68 सेंटीमीटर आ जाएगा इसका सही जवाब, ठीक है। और देखो 68 है क्या ऑप्शन में, हाँ sir B is the correct option, B में है 68 सेंटीमीटर, तो बी इसका जो है वो सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आसान है भाई, बताओ हाँ या ना, आसान है ना। चलो आगे बढ़ते इसके बाद हम लोग अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने स्क्रीन पे है, पढ़िए जल्दी से क्या सवाल कह रहा है ये। अच्छा एक सीक्वेंस इसका गड़बड़ा गया है ना, लास्ट टाइम हमने नाइन किया था, ये भाई हमारा जो है टेंथ क्वेश्चन है। कौन सा सवाल है भाई, ये जो है हमारा टेंथ है, काटो इसको, टाइपिंग एरर है। दसवां सवाल हमने कर लिया है ना। अब आते हैं हम इसके बाद ग्यारहवें सवाल पे, ग्यारहवें सवाल पे आते हैं। क्या है ग्यारहवां सवाल, पढ़ते हैं इसको, देखो ध्यान दो क्या है भाई। ये कह रहा है कि दो रॉड हैं, इनके लेंथ एक के एल है, दूसरे के टू एल हैं, इन दोनों का कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन एक का अल्फा दूसरे का टू अल्फा दिया हुआ है, are connected end on end, यानी कुछ इस तरह से कनेक्टेड है, एक दूसरे का एंड जुड़ा हुआ है एक दूसरे से, ठीक है। The average coefficient of linear expansion of the composite rod. अब यहां से आपको यह बात याद रखना है, क्या दिया हुआ है देखो ध्यान दो, यह दिया हुआ है कि एक रॉड है, ये रहा एक रॉड, इसका लेंथ है एल और इसका जो है लीनियर कोफिशिएंट है अल्फा, ठीक है। एक दूसरा रॉड है, एक दूसरा रॉड है जिसका नाम है भाई, एक दूसरा रॉड है जिसका लेंथ कितना दिया हुआ है टू एल, तो हम मान लेते हैं इसका लेंथ है टू एल, ठीक है, और इसका दिया हुआ है कोफिशिएंट टू अल्फा। आपसे क्या पूछना चाहा है, इन दोनों को आपने जो है एंड टू एंड कंबाइन कर दिया है कुछ इस तरह से। आपसे पूछ रहा है कि the average coefficient of linear expansion of the composite rod, तो भाई आपको यहां बताना है अल्फा कंपोजिट बताना है, क्या बताना है, अल्फा कंपोजिट बताना है। तो अल्फा कंपोजिट का फॉर्मूला डायरेक्ट याद रखिए और इससे हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये एक डायरेक्ट फॉर्मूला आपको याद रखना है अल्फा कंपोजिट का, क्या याद रखना है, L one alpha one plus L two alpha two and divided by L one plus L two. ये फॉर्मूला है अल्फा कंपोजिट का, याद रखिए। एक मास्टर फॉर्मूला हमने आपको और बता दिया, कोई सा भी क्वेश्चन आए अल्फा कंपोजिट के लिए तो आप क्या लगाएंगे sir, L one alpha one plus L two alpha two divide by L one plus L two. अब वैल्यू रख दो जल्दी से फटाफट। अगर हम इसकी वैल्यू रखेंगे, अगर हम इसकी वैल्यू रख दें तो देखो क्या ऑब्टेन होगा हमें।
क्या ऑब्टेन होगा भाई? पुट करते हैं अल्फा कंपोजिट के लिए, तो सर अल्फा कंपोजिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, L one, L one L ही है तो एल रख दीजिए। अल्फा वन कितना है, अल्फा है तो अल्फा रख दिए। आगे देखिए एल टू कितना है, तो एल टू दिया हुआ है टू एल, तो टू एल रख दो। अब देखो अल्फा टू कितना दिया हुआ है, अल्फा टू दिया हुआ है sir two alpha, two alpha रख दो। नीचे के लेंथ को जोड़ दो एल प्लस टू एल, ठीक है। अब ऊपर सॉल्व करो, देखो ध्यान दो एल अल्फा कॉमन निकाल सकते हो यहां से आप चाहो तो, है ना। एल अल्फा अगर आप चाहें तो यहां से कॉमन निकल जाएगा, तो एल अल्फा को कॉमन निकालो, बचा क्या वन, यहां देखो क्या बचेगा, एल निकल गया अल्फा निकल गया, तो टू मल्टीप्लाई टू बचा है यानी फोर बचा है अंदर, और नीचे हो जाएगा थ्री एल, ऐड हो जाएगा दोनों, एल ने एल को काट दिया, यानी ऊपर देखोगे तो कितना आया five divided by three alpha. तो सही जवाब क्या हो जाएगा इसका, सही जवाब हो जाएगा हमारा option number five by three alpha, C correct option हो जाएगा, ठीक है, C is the correct option. बिल्कुल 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 सही बताया आपने, कुणाल शर्मा बता रहे हैं सर फाइव बाई थ्री अल्फा, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है, फाइव बाई थ्री अल्फा हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम लोग अल्फा कंपोजिट के बाद अगले सवाल पे आते हैं और नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा बाय मेटेलिक स्ट्रिप, ठीक है, बाय मेटेलिक स्ट्रिप पढ़ेंगे। एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक रहा है नीट का और आपके बुक्स में भी कई सारे सवाल मिल जाएंगे, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है बाय मेटेलिक स्ट्रिप, करते हैं इसे भी, बस एक मिनट दे दो, होल्ड करो, जरा दो घूंट पानी पी लें, है ना। बाय मेटेलिक स्ट्रिप करते हैं, आओ ध्यान दो, चलो कहां गया पेन, कहां गया पेन, हाँ यहां है पेन। बाय मेटेलिक स्ट्रिप में करना हमें क्या है, ध्यान से सुनो इस बात को, ध्यान देना। हम क्या करते हैं, दो अलग अलग मटेरियल को, मान लो इसका अल्फा है, मान लो कि इसका अल्फा है अल्फा वन और इसका है अल्फा टू। अल्फा क्या होती है भाई, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। हर एक मटेरियल के अलग अलग लीनियर कोफिशिएंट होगा, ठीक है, लीनियर एक्सपेंशन कोफिशिएंट अलग अलग होगा। तो हमने माना ऊपर वाले को कोई एक मटेरियल है जिसका नाम है अल्फा वन कोफिशिएंट और दूसरा मटेरियल हमने कोई और माना अल्फा टू। इन दोनों को एंड टू एंड जो है ना आपने ऐसे पाइवोटेड कर दिया, ठीक है, आपने इसे दोनों को इस तरह से कनेक्ट कर दिया, जोड़ दिया इसे, ठीक है। अब क्या करेंगे आप, इसे करेंगे हीट। अब आप क्या करेंगे, हीट करेंगे, ठीक है। तो अगर ये दोनों एंड टू एंड जुड़ा हुआ है ऐसे, ये दोनों एंड टू एंड बंधा हुआ है, और मान लो कि ऊपर वाला ज्यादा फैलने वाला मटेरियल है, ऊपर वाले का एक्सपेंशन ज्यादा हो सकता है, नीचे वाले का कम हो सकता है, लेकिन दोनों अटैच है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, बिल्कुल ऐसे जुड़ा हुआ है। ऊपर वाला चाहेगा फैलना, लेकिन फैलेगा तो वो क्या होगा, ऐसे कर्व्ड हो जाएगा, है ना, क्योंकि नीचे वाला फैलने से रोकेगा, ये कहेगा नहीं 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 मैं नहीं जाने दे रहा आपको आगे, तो क्या होगा, ये ऐसे मुड़ जाएगा, ये उई ऐसे बेंड हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है। तो ये ऐसे बेंड हो जाएगा, क्यों? क्योंकि आपने कर दिया इसे हीट, और हीट होने के कारण क्या होगा, थर्मल एक्सपेंशन हो जाएगा इसमें। और अगर थर्मल एक्सपेंशन होगा तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, है ना, इस तरह से दिखेगा, ये ऐसे बेंड होके हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से ये बेंड हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ गया। अब देखो थोड़ा सा आर्क की तरह दिख रहा है ये, अगर मैं ऐसे बना दूं, है ना, अगर मैं इसको ऐसे बना दूं भाई, इसी एंड को लेते हैं हम, है ना, इसको अगर ऐसे बना दें हम तो क्या कहेंगे भाई सर ये हो जाएगा आर वन और इसका नाम दे दो are to, radius पहले वाले का और दूसरे वाले का, ठीक है। और ये एंगल थीटा अगर सबटेंड कर रहा है, एंगल तो बराबर ही होगा, थीटा हो जाएगा। तो भाई पहले वाले का लेंथ कितना लिखेंगे सर, आर इंटू थीटा, तो आर वन इंटू थीटा। दूसरे वाले का लेंथ कितना लिखोगे तो sir R two into theta लिखेंगे सर हम। यहाँ, यहाँ क्या जरूरी बात थी कि अल्फा वन जो है वो ज्यादा है किससे, अल्फा टू से, तभी तो उसका एक्सपेंशन हो रहा है ज्यादा। अल्फा वन किससे ज्यादा है, अल्फा टू से। यहां पर अगर आप देखोगे तो लेंथ ज्यादा हो जाएगा एल वन किससे, एल टू से, आफ्टर एक्सपेंशन। क्या ये बात सभी को समझ में आया, क्यों ये मुड़ेगा, ये बात सभी को समझ में आया? बताओ हाँ या ना। सभी बच्चे को ये बात समझ में आया कि क्यों होगा इसका अल्फा ज्यादा, क्यों होगा इसका अल्फा कम, है ना। तो अगर मैं ये कहूं कि इसका ओरिजिनल लेंथ जो है हमारा एल, एल नॉट था, कितना था ओरिजिनल लेंथ, एल नॉट था, तो अब इसका जो है एक्सपेंड होने के बाद लेंथ चेंज हो जाएगा और देखो एल वन एल टू से ज्यादा हो जाएगा। अभी दोनों बराबर लेंथ के थे, लेकिन जब आपने हीट किया तो एल वन ज्यादा हो गया एल टू से, और एल वन एल टू निकालने का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, are two into theta. ये तो आर्क लेंथ है, है ना, आर्क लेंथ इंटू रेडियस कर देंगे, यहां से थीटा निकल जाएगा। तो हमने यहां से निकाल दिया इस वैल्यू को। क्लियर यहां तक भाई, ठीक है। इस तरह से आप इसको निकाल लेंगे यहां से, ठीक है। अब आप देखेंगे इस पे सवाल किस तरह से पूछे जाते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आइए बात करते हैं हमने इसके पहले सवाल पे, ठीक है। पहला सवाल आपके सामने ये है क्वेश्चन, यहीं रुको यहीं रुको, कहां जा रहे हो, है ना। तो पहला सवाल आपके सामने देखिए क्या है, क्वेश्चन ये है कि दो मेटालिक स्ट्रिप हैं and that constitute a bimetallic strip. दो मेटल स्ट्रिप हैं, इन दोनों को मिलाकर एक बायमेटालिक स्ट्रिप बनाया जाता है and must necessarily differ in their. आप बताइए कि अगर आप दो बायमेटालिक स्ट्रिप, दो मेटल को मिला के एक बायमेटालिक स्ट्रिप बनाते हैं तो उन दोनों में किस बात का अंतर होगा? लेंथ तो बराबर होगा, दोनों को आप एंड टू एंड पाइवोटेड कर देंगे, अंतर किस चीज का हो सकता है? सोचते हैं, मास का नहीं, लेंथ का नहीं, किसका अंतर होगा? अल्फा का अंतर होगा। क्योंकि मैंने बताया था आपको अभी कि एक का अल्फा वन दूसरे का अल्फा टू, अगर अल्फा अलग अलग है तो आफ्टर एक्सपेंशन क्या होगा, ऊपर वाला ज्यादा मुड़ेगा, उनमें एक्सपेंशन ज्यादा होगा, नीचे वाला बंधा हुआ है उससे, इसलिए नीचे वाला कम एक्सपेंशन होने के कारण उसको ऊपर की तरफ ऐसे यूं मोड़ देगा, ठीक है। तो पहला जो है क्या याद रखना है आपको, इसमें किस बात का डिफरेंस होगा? तो भाई पहली बात यह है कि कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन में डिफरेंस होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले सवाल पे। अगले सवाल पे आते हैं, आपके सामने स्क्रीन पे सवाल। सवाल क्या है? सवाल ये है, भाई तू यहां कैसे चला आया, बीच में आ, बीच में आ भाई मुन्ना, बीच में आ, हाँ चलो यहां आता ये।
अब इसको हम लोग करेंगे, भाई तू क्या लिख रखा है, थर्टीन यहाँ नहीं होना है, थर्टीन कहाँ होना है, थर्टीन होना है यहाँ, है ना। थर्टीन बहुत मोटा थर्टीन आया है ना, बहुत मोटा थर्टीन आया। इसको फिर से मिटाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर चल गया रेजर, है ना। तो थोड़ा सा कमा थर्टीन, थर्टीन थोड़ा सा कमाओ, हाँ कमाया। चलो आगे करते हैं सवाल को। इसमें क्या है भाई, दिया हुआ है कि एक बायोमेटेलिक स्ट्रिप बनाया जा रहा है, मेड ऑफ किससे, एल्यूमिनियम से बनाया जा रहा है, ठीक है, एंड स्टील। ध्यान देना, ऐसे हमने रखा, ध्यान दो, ऐसे हमने रखा, ये रहा हमारा, पहले क्या है ऊपर एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम है भाई, तो ऊपर हमने रखा एल्यूमिनियम और ऐसे आपने अटैच करके एक दूसरा मटेरियल लिया, कौन सा, स्टील लिया आपने, ठीक है, दूसरा मटेरियल आपने लिया है स्टील, दो मटेरियल आपने लिया, इनसे बना रहे हैं आप बायोमेटेलिक स्ट्रिप। तो जब आप बायोमेटेलिक स्ट्रिप बनाएंगे ऑन हीटिंग, अगर आप इसे हीट करेंगे तो बताइए कौन सा इसमें से ऑप्शन सही होगा, हमें नहीं पता, पर हमने ये अभी पढ़ा है। क्या पढ़ा हमने कि भाई ये मटेरियल स्ट्रिप ऐसे बन के आएगी। कैसे बन के आएगी सर, ये मटेरियल स्ट्रिप ऐसे बन के आएगी, ठीक है, ऐसे बन के आएगी। और इसके नाम अभी अभी हमने क्या पढ़ा था सर, ऊपर एल्यूमिनियम और नीचे स्टील होगा, है ना। तो इसके लिए क्या कह सकते हैं कि अगर ऐसे बन रहा है, अगर ऐसे बन रहा है तो ध्यान देना, ऐसे बनने में क्या कहा जा सकता है कि भाई ये हो गया कॉन्केव साइड, क्या हो गया ये कॉन्केव साइड, और ये क्या हो गया कॉन्वेक्स साइड हो जाएगा। तो याद रखना है, तो कॉन्केव साइड की तरफ कौन है सर, कॉन्केव साइड की तरफ स्टील है, कॉन्वेक्स की तरफ कौन है, एल्यूमिनियम है। ऑप्शन पढ़ते हम लोग, आओ ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ है। कह रहा है कि रिमेन स्ट्रेट, नहीं ऐसा तो हो ही नहीं सकता। गेट टू स्ट्रेट, नहीं, ट्विस्ट भी नहीं होगा। पढ़ते हैं इसको हम लोग। Will bend with aluminium on concave side, क्या एल्यूमिनियम कॉन्केव की तरफ है, नहीं नहीं नहीं, ऑप्शन सी इज गलत, ठीक है, डी ऑप्शन करते हैं। Will bend with steel on concave side, हाँ बिल्कुल सही जवाब है, कॉन्केव की तरफ स्टील साइड है, है ना। तो इस तरह से इसका सही जवाब क्या होगा, D is the correct option, बिल्कुल हाँ डी सही जवाब है भी, भटकती आत्मा, है ना। देखो नाम भी कैसे कैसे रखते हैं, भटकती आत्मा, है ना। D is the correct option. चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं, time period of pendulum. Pendulum के टाइम पीरियड की हम बात करेंगे। एक बहुत अच्छा सवाल इस पे भी आता है भाई कि टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम कैसे लिखा जाएगा, कैसे लिखेंगे, ठीक है। चलो पहले देखते हैं हम लोग हैं। मान लो कि ये ऐसे आपने जो है एक पेंडुलम यूं ऐसे आपने एक लटका दिया, ठीक है, ऐसे पेंडुलम यूं जो है घूम रहा है, ऐसे यूं पेंडुलम जो है घूम रहा होता है, घड़ी में लगा होता है ना पेंडुलम, जो कि ऐसे ऐसे उई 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 ऐसे घूम रहा होता है ना, ऐसे घूम रहा होता है वो। तो इसका टाइम पीरियड क्या होगा और क्या फर्क पड़ता है टेम्परेचर का, ठंडा गर्म करने पर टेम्परेचर पे क्या फर्क पड़ता है इसके, ये पता करना है हमें, ठीक है।
टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है या नहीं होता है। तो भाई टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या हो जाएगा भाई? तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला हो जाएगा sir two pi under root L divided by G, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है टाइम पीरियड का, आपको अभी कभी रट लेना है। हालांकि चैप्टर वन टू में, टू में डायमेंशन में इसका जो है एक छोटा सा हम लोग जो है एक्सप्रेशन सॉल्व भी करते हैं, है ना। याद होगा अगर आपको सॉल्व किया होगा ना आपने डायमेंशनल एनालिसिस में करेक्शन किया होगा कि क्या ये डायमेंशनली करेक्ट है या नहीं है, याद आया नहीं आया, पढ़ेंगे आगे ऑसिलेशन में पढ़ेंगे इसके बारे में भी हम लोग, ये फॉर्मूला कैसे डिराइव होता है उसमें भी कराएंगे आपको हम फिर से, ठीक है। चलिए तो फिलहाल भी याद रखना है कि टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम कितना होता है, T is equal to two pi under root L by G, two pi under root L by G. अब ध्यान से सुनना, पहली बात, जब आप इस मटेरियल को हीट करेंगे, ठीक है, जब आप क्या करेंगे, हीट करेंगे, यानी हीट आप इंक्रीज करेंगे, क्या करेंगे भाई, जब आप इस मटेरियल को हीट करेंगे तो हीट करने पर क्या होगा, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा सर, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। तो इसका अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो टेम्परेचर बढ़ने पर क्या बढ़ता है सर, लेंथ बढ़ेगा इसका। क्या बढ़ेगा, तो इसका लेंथ बढ़ जाएगा। क्या बढ़ जाएगा भाई, लेंथ बढ़ जाएगा। और बेटा देखो ध्यान से देखो, टी और एल के बीच में रिलेशन क्या है, तो टी और एल के बीच में रिलेशन क्या है, तो ऐसे कह सकते हो तुम डायरेक्टली कि टी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट एल के, यानी अगर आप एल की वैल्यू बढ़ाते हैं तो टी बढ़ेगा, है ना। तो अगर आपने लेंथ बढ़ा दिया तो आप कह सकते हैं कि टाइम पीरियड जो है बढ़ जाएगा, ठीक है। घड़ी की यानी इसका पेंडुलम का टाइम पीरियड क्या होगा, बढ़ जाएगा। एग्जैक्टली बिल्कुल सही कहा मैंने, हाँ सर ये हो जाएगा। दूसरी बात समझो, अगर आपने उसका हीट लॉस करा दिया यानी ठंडे टेम्परेचर में ले गए, क्या किया आपने भाई, हीट आपने जो है इसका घटा दिया, है ना, कूल कर दिया, ऐसे लिख देते हैं, है ना, कूल कर दिया आपने। अगर आपने अगर हीटिंग करने के बजाय कूलिंग कर दिया तो जब आप कूलिंग करेंगे तो क्या हो जाएगा, कूलिंग करने पर टेम्परेचर घट जाएगा इसका। तो टेम्परेचर घटेगा तो लेंथ भी घटेगा, क्योंकि एल टेम्परेचर पर डिपेंडेंट है, तो सर इसका लेंथ भी घट जाएगा। लेंथ क्या होगा, घट जाएगा। लेंथ घटेगा तो मास्टर टाइम पीरियड भी घटेगा। हाँ सर बिल्कुल घटेगा, है ना, बताओ हाँ या ना, बिल्कुल घटेगा टाइम पीरियड इसका। अब सुन को देखो, ध्यान समझो इस बात को, अगर टाइम पीरियड घटता है तो क्या घड़ी टाइम का गेन करेगी या लॉस करेगी, ठीक है। अब सोच के देखो, किसी आदमी को जाने में दस सेकंड लगता था, अब उसको पचास सेकंड लग रहा है, टाइम पीरियड उसका बढ़ गया है, ठीक है। तो अगर टाइम पीरियड बढ़ गया है तो टाइम ज्यादा ले रहा है ना, घड़ी स्लो चलेगी ना अब, है ना। तो ऐसे कंडीशन में जो है टाइम का गेन होगा या लॉस होगा, ये बात आपको समझनी है। दो बात आपको समझनी है कि टाइम पीरियड का गेन होगा या लॉस होगा। अब बताओ मुझे, पहले केस में गेन होगा या लॉस होगा, जल्दी बताओ कमेंट करके, जो भी बच्चे लाइव जुड़े हुए हैं बताइए जल्दी से, पहले केस में टाइम का गेन होगा या टाइम का लॉस होगा, बताओ जल्दी से।
टाइम का गेन होगा या टाइम का लॉस होगा, क्या होगा पहले केस में? तो सर पहले केस में टाइम जो है ना गेन होगा, क्योंकि टाइम ज्यादा लग रहा है, है ना। ऐसी गलती नहीं करनी है, ज्यादा टाइम लग रहा है तो टाइम का लॉस हुआ है। क्या हुआ है? टाइम लॉस हुआ है, ये याद रखना। घड़ी हमारी स्लो हो जाएगी। क्या हो जाएगी? घड़ी स्लो हो जाएगी, याद रखना ये बात, स्लो हो जाएगी घड़ी, ठीक है। और दूसरे केस में हम क्या कह सकते हैं? टाइम जो है गेन हुआ है। टाइम क्या होगा? गेन होगा। तो बच्चे सोच रहे होंगे आज ही अपनी घड़ी को लेके चलेंगे हम कहाँ? हिमालय पे, और देखेंगे हिमालय पे जाने के बाद ठंडा हो जाता है वहां पे, तो क्या सच में ऐसा हो रहा है नहीं हो रहा है, प्रैक्टिकल करके देखेगा। या कुछ बच्चा सोच रहा होगा आज ही रेफ्रिजरेटर में रख दूंगा घड़ी उठा के, है ना, फ्रिज में उठा के रख दूंगा घड़ी पेंडुलम वाली, और देखता हूं टाइम घटने के बाद होता है ऐसा नहीं होता है, है ना। ऐसे प्रैक्टिकल करने की कोशिश मत करना, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम लोग इस पे, ठीक है। तो जो चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला होता है ना भाई, जब आप देखेंगे ध्यान से इस बात को कि लेंथ में चेंज हो जाएगा, लेंथ में चेंज होने के कारण टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, तो अगर टेम्परेचर चेंज होता है तो चेंज इन टेम्परेचर के कारण क्या होगा? टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, है ना। ध्यान दो, हीट किया आपने, टेम्परेचर बढ़ा, लेंथ बढ़ गया, टाइम पीरियड बढ़ गया, तो चेंज इन टाइम पीरियड, ध्यान से सुनना, यहां पर टी टेम्परेचर के लिए नहीं है, टाइम पीरियड के लिए है। तो चेंज इन टाइम पीरियड का फॉर्मूला हो जाएगा one by two alpha theta into time period. तो डेल्टा थीटा लिख देता हूं ताकि आपको पता लगे डेल्टा थीटा किस चीज के लिए आया है। तो डेल्टा थीटा not theta Q लिख दिया हमने, है ना। तो डेल्टा थीटा इंटू टी, ठीक है, ये फॉर्मूला बन जाएगा चेंज इन टाइम पीरियड का। मैं फिर से बता दूं, टी क्या हो जाएगा? टी हो जाएगा टाइम पीरियड। ध्यान देना, मैं नाम लिख दे रहा हूं एक एक का। टी क्या हो जाएगा? टी हो जाएगा टाइम पीरियड। अल्फा क्या है जानते ही हो, यहां से जानने लायक बात है डेल्टा थीटा। थीटा हमने लिया है हीट के लिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा भाई चेंज इन टेम्परेचर, ठीक है, चेंज इन टेम्परेचर हो जाएगा ये। और यहां से डेल्टा टी क्या हो जाएगा? चेंज इन टाइम पीरियड। तो इसको आप लिख सकते हो चेंज इन टाइम पीरियड। तो अगर टाइम पीरियड में चेंज होता है तो कैसे निकालेंगे हम? इस फॉर्मूले से निकालेंगे, delta T is equal to one by two alpha into delta theta into T, ठीक है। इस फॉर्मूले को यूज करके हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। आगे बढ़े भाई, इस पे क्वेश्चन नहीं कराएंगे, आगे बढ़े। चलो, तो आज की क्लास हम लोग यहीं एंड करते हैं, ठीक है। लगभग डेढ़ घंटे की क्लास हमारी हो चुकी है आज की क्लास। कल आगे हम बात करेंगे थर्मल स्ट्रेस पे। थर्मल स्ट्रेस के साथ साथ हम बात करेंगे सुपरफेशियल या फिर एरिया एक्सपेंशन और वॉल्यूम एक्सपेंशन की। तो आज के क्लास में बच्चों को साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कल नहीं, अब परसों क्लास होगी। कल क्लास होगी ट्वेल्थ क्लास की, प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेशन चल रहा है। तो अपने दोस्तों को, भाइयों को, जो भी जानते हो, जो भी ट्वेल्थ क्लास में बोर्ड एग्जाम दे रहा है, उन सभी को शेयर करो, बताओ कि ट्वेल्थ क्लास की क्लास चल रही है, पीवाईक्यूज प्रैक्टिस सेशन। आपकी क्लास होगी परसों, यानी आज हमारा जो है मंडे, संडे, वेडनेसडे क्या है भाई, कौन सा दिन आज? ट्यूसडे है, यानी कल हो जाएगा वेडनेसडे, परसों हो जाएगा थर्सडे। तो थर्सडे को आपकी क्लास होगी नेक्स्ट, जिसमें हम डिस्कशन करेंगे क्या थर्मल स्ट्रेस क्या होता है, एरिया एक्सपेंशन क्या होगा, वॉल्यूम एक्सपेंशन क्या होगा, और इसके साथ साथ कैलोरीमेट्री भी हम हो सकता है स्टार्ट कर लें। बहुत सारे सवाल कराएंगे। आज भी हमने लगभग जो है तेरह चौदह सवाल तो किया ही था। कितने सवाल किए किसको भाई? तेरह सवाल हमने आज किया क्लास में, है ना। तो आज के क्लास में हमने थर्टीन क्वेश्चन सॉल्व किया था। तो हम कोशिश करेंगे अगले सवाल में थोड़े से और ज्यादा सवाल हम लेकर आए अगले क्लास में, ताकि बच्चों को और ज्यादा हेल्पफुल लगे। आपके लिए रिवीजन बहुत शानदार हुआ होगा। अगर अच्छा लगा है आपको तो डेफिनेटली आप शेयर करिए सेशन को, बच्चों को बताइए, जो भी आपके साथी दोस्त पढ़ते हैं उनको बताइए, शेयर करिए और स्टेटस लगाइए, फैला दो बिल्कुल एकदम आग की तरह। और सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है एक बार सेशन को लाइक करें जरूर और सब्सक्राइब करते हुए जाएं, चैनल को हिट करें। ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं आप हमारे telegram channel से, आपको बिल्कुल ऐसे ही एनोटेशन लिखा हुआ सब कुछ सॉल्यूशन मिल जाएगा वहां से। अगर आप चाहते हैं डाउनलोड करना तो जाइए telegram channel पे और जल्दी से डाउनलोड करिए इसे, ठीक है। तब तक के लिए हम आपका बहुत बहुत आभारी रहेंगे भाई। कल फिर से मिलते हैं एक बार। आपने बहुत अच्छा साथ निभाया, पढ़ते रहिए, लगातार मन लगा के पढ़ते रहिए, बने रहिए, ठीक है। तो कल मिलते हैं हम लोग एक फिर से, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।